हेलो फ्यूचर आइटम्स, कैसे हो आप लोग। तो ये है लेक्चर नंबर सेवन जो कि cengage का है, जो जो कि मुझसे डिलीट हो गया था, आ, गलती से हो गया था, ठीक है। तो ये मैं आ, आज री अपलोड कर रहा हूँ और इसमें मैं पुरानी जो भी वीडियोज होंगे उनको भी, जो भी पुरानी वीडियोज पड़ी होंगी उनको भी ऐड कर दूंगा इसमें, और जो नया होगा उसको मैं आ, इसमें ऐड कर दूंगा। तो कंप्लीट आपका एक लेक्चर हो जाएगा। तो इसको स्टार्ट करते हैं।
तो ये है लाइन बाय लाइन सीरीज का, तो ये है line by line Cengage explanation series का लेक्चर नंबर सात। इससे पहले हमने Coulomb's law in vector form तक करा दिया है और साथ में हमने इलस्ट्रेशंस को सॉल्व कर दिया है टिल 1.22, ठीक है। और आज का टॉपिक है इलेक्ट्रिक फील्ड। ओके, चलिए थोड़ा समझते हैं इसको क्या है। तो Newton's universal gravitational law and Coulomb's law enable us to calculate the magnitude and uh, as, as well as the directions of the gravitational and electrical forces respectively, ठीक है। These laws are these these laws are limited to describing only the interactions of two point masses or charges. On the contrary, the field approaches is a powerful tool to handle uh, distributed and continuous masses or charges and their interactions. ठीक है, ये क्या कह रहा है? अभी तक आपने क्या पढ़ा है कि जो न्यूटन्स ग्रेविटेशनल लॉ होता है या उसका जो न्यूटन्स ग्रेविटेशनल लॉ होता है, ठीक है, न्यूटन्स लॉ, न्यूटन्स ग्रेविटी समझ लो तो, ठीक है, एंड कूलम्स लॉ, ये क्या करते हैं दोनों दोनों ये फोर्स को एक्सप्लेन करते हैं, फोर्स एंड उसकी डायरेक्शन, मतलब पार्टिकल्स के बीच लगने वाला फोर्स, एफ जी, इधर एफ जी वेक्टर सॉरी, और इधर एफ वेक्टर इलेक्ट्रिकल फोर्स, ठीक है, एस सी कूलम फोर्स। तो ये दो मास पार्टिकल्स जो point mass M one M and M two के बीच फोर्स को एक्सप्लेन करता है, और ये दो charge Q one Q two के बीच फोर्स को एक्सप्लेन करता है। और चार्ज क्या है ये Q one Q two point charges हैं, पॉइंट मास है एंड पॉइंट ही चार्जेस है, ठीक है। तो सिर्फ पॉइंट पार्टिकल्स के लिए ये वैलिड होते हैं। किसके लिए वैलिड होते हैं? पॉइंट पार्टिकल्स के लिए। फॉर्मूला क्या होता है? F G equal to G M one M two upon R square, और ये होता है F C equal to A Q one Q two upon R square, ठीक है। लेकिन this formula, this formula not valid, not valid for continuous और एंड डिस्ट्रीब्यूटेड चार्जेस और मासेस। मतलब क्या है इसका कि ये फॉर्मूला वैलिड नहीं होता है किस चीज़ों के लिए, कोई वस्तु मतलब बहुत सारे मास रखा है, मतलब, मतलब मास डिस्ट्रीब्यूटेड है किसी, अ, किसी ऑब्जेक्ट पर इस तरह से, या चार्ज डिस्ट्रीब्यूटेड है एम या क्यू डिस्ट्रीब्यूटेड है, तो और या फिर एक और ले लेते हैं यहाँ पर, अ, दूसरा चार्ज, अ, ये एम टू हो गया और क्यू टू हो गया, तो इन दोनों के बीच लगने वाला फोर्स अगर निकालें तो वहाँ पर कूलाम्स लॉ या ग्रेविटेशनल फोर्स लॉ काम नहीं करेगा, ठीक है। तो ये वैलिड नहीं होता है वहाँ पर। तो वहाँ पर उस इन प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए, ये क्या है, प्रॉब्लम्स है, क्या है ये प्रॉब्लम्स, ठीक है। इन प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए एक अप्रोच होती है, फील्ड अप्रोच, मतलब फील्ड, अ, मानते हैं उससे हम अपनी चीज़ों को सॉल्व करते हैं। फील्ड अप्रोच होती है, is a powerful tool to handle distributed and continuous masses और चार्जेस एंड their interaction. तो फील्ड अप्रोचेस से दोनों, अ, ये दोनों जो ऑब्जेक्ट्स हैं, इन दोनों ऑब्जेक्ट्स के बीच फोर्स निकाल सकते हैं, ठीक है, ओके। फील्ड अप्रोचेस क्या है, किस तरह से काम करती है, तो वो अब आगे पढ़ेंगे, ठीक है, ओके। तो ये किस चीज़ में हेल्प करती है फील्ड अप्रोच आई, इसके बाद क्या आई, field approach, field approach that can help in calculate, calculating force between two charge or mass distri-, distributed, uh, distributed, uh, objects, ठीक है। तो जब मास डिस्ट्रीब्यूट हो तो ऑब्जेक्ट्स पर किसी में मास डिस्ट्रीब्यूट हो तो उन दोनों के बीच फोर्स निकालना हो, ठीक है, ऑब्जेक्ट्स के बीच फोर्स निकालना हो, मतलब पॉइंट पार्टिकल से हटके जो भी ऑब्जेक्ट्स होंगे उनके बीच फोर्स निकालना हो तो वहाँ पर एक फील्ड थ्योरी काम आती है। फील्ड थ्योरी क्या मतलब, ये फील्ड, अ, फील्ड अप्रोच काम आती है, ठीक है। तो वो किस तरह से काम आती है वो हम इसमें जानेंगे, ठीक है। अब बोल रहा है in this approach, approach we define electric field. अब जैसे यहाँ पर, अ, कूलाम्स मतलब इलेक्ट्रिसिटी की बात हो, बात हो रही है तो वहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड आता है। अगर यहाँ पर, अ, ग्रेविटेशनल फील्ड की बात हो, मतलब ग्रेविटेशनल फोर्स की बात होती तो उसके लिए ग्रेविटेशनल फील्ड आता है, ठीक है, ओके। तो, तो ये बोल रहा है we define electric field as a space around a charge या charge body in which it, its influence can be felt by any other charge, ठीक है, कि स्पेस अराउंड चार्ज बॉडी, ठीक है, एंड जिसका इफेक्ट होगा, मतलब जो स्पेस होगा उसका इफेक्ट होगा वो, वो फील किया जा सकता है किसी अदर चार्ज के द्वारा, ठीक है। तो ऐसे समझ लो कोई मतलब कोई भी एक, एक चार्ज सोर्स, मतलब एक चार्ज सोर्स अपने चारों तरफ एक बाउंड्री बनाएगा, एक बाउंड्री बनाएगा, एक रीजन ऐसा होगा जहाँ पर उसका दबदबा रहेगा, ऐसे समझ लो। उस दबदबे को कोई भी दूसरा बंदा आके या दूसरा कोई चार्ज आके उसको फील कर सकता है कि हाँ भाई यहाँ पर कोई ताकतवर कोई या कोई तो है यहाँ पर, ठीक है, ओके। तो उस चीज़ को फील कर सकता है और वो फोर्स फील करेगा, ठीक है। फिर बोल रहा है an electric field is said to exist in a region of space around a charged object, around a charged object the source charge, ठीक है। तो सोर्स चार्ज जो होगा उसके अराउंड, मतलब कोई भी एक चार्ज होगा, ठीक है, कोई भी ऑब्जेक्ट होगा जो चार्ज्ड बॉडी होगी उसके अराउंड एक, अ, एक रीजन होगा जिसमें एक इलेक्ट्रिक फील्ड होगा, ठीक है, ठीक है। और ये इलेक्ट्रिक फील्ड किसका होगा, सोर्स चार्ज का, ठीक है। When another charged object the test charge, test charge होता है जिसका खुद का चार्ज बहुत ही कम होता है, उसका मतलब खुद का इलेक्ट्रिक फील्ड बहुत ही स्मॉल होता है, ठीक है, उसको टेस्ट चार्ज बोलते हैं, मतलब जिसका खुद का इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होता है, बहुत स्मॉल होता है, ठीक है। वो अगर आता है, वो एंटर करता है इस इलेक्ट्रिक फील्ड में, किस इलेक्ट्रिक फील्ड में, सोर्स चार्ज के इलेक्ट्रिक फील्ड में, या सोर्स चार्ज के एक रीजन में जहाँ पर उसका खुद का दबदबा है। अगर वो चार्ज मतलब टेस्ट चार्ज उसमें एंटर करता है तो, तो सोर्स, तो टेस्ट चार्ज पर एक फोर्स लगता है। अब मैं बताता हूँ कैसे क्या है। देखो जैसे यहाँ पर करता हूँ, ठीक है, जैसे एक सोर्स चार्ज है, सोर्स क्या है मतलब एक ऑब्जेक्ट है, ठीक है, इस तरह से ऑब्जेक्ट है और इसके ऊपर रखा है चार्ज क्यू, तो ये अपने अराउंड, अपने अराउंड एक एरिया, अ, होगा, मतलब एक अपने अराउंड जो भी इसका स्पेस होगा, जो स्पेस होगा इसमें इसका इलेक्ट्रिक फील्ड होगा, ठीक है, इलेक्ट्रिक फील्ड। और इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगा, ये किसका होगा इलेक्ट्रिक फील्ड, ये सोर्स चार्ज का होगा, सोर्स चार्ज, ये सोर्स चार्ज है, ठीक है, जिसका, जिससे इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट हुआ है उसको सोर्स चार्ज बोलते हैं। अब मान लो कोई चार्ज आ जाए क्यू नॉट, इसको बोलेंगे हम, अ, यूनिट, अ, सॉरी यूनिट नहीं, test charge, test charge, test charge जिसका मतलब खुद का इलेक्ट्रिक फील्ड बहुत ही कम है या जिसका चार्ज बहुत कम है तभी तो इसका इलेक्ट्रिक फील्ड कम होगा, ठीक है। ऐसे बोल सकते हो कि इसकी चार्ज की वैल्यू बहुत ही इनफाइनाइटली स्मॉल होगी, मतलब नियरली जीरो, ऐसे समझ सकते हो। नियरली जीरो होगी तो उसका खुद का, आ, कोई भी, आ, इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं होगा, ऐसे समझ सकते हो, ठीक है। तो जब ये आता है इसके पास में तो इसका इफेक्ट मतलब इसके स्पेस में आता है, इसका स्पेस तो मतलब इन, मतलब प्लस क्यू चार्ज है इसका, तो स्पेस तो इनफाइनाइट तक फैल सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर आएगा तो ये इस पर एक फोर्स जनरेट होगा, ठीक है। क्या आएगा, एक फोर्स। वो फोर्स ऐसे अट्रैक्टिव भी हो सकता है या वो फोर्स एक रिपल्सिव भी हो सकता है, ठीक है, रिपल्सिव भी हो सकता है, ठीक है। डिपेंड करता है ये चार्ज का साइन क्या है और इलेक्ट्रिक फील्ड किस तरह से क्या है, ठीक है, ओके। अब देखो तो ये होगी यहाँ पर हमारी ये वाली, यहाँ तक हो गया, ठीक है। अब एग्जाम्पल देखते हैं। As an example consider figure which shows a small positive charge plus Q naught placed near a second object carrying a much greater positive charge Q. तो यहाँ पर देख सकते हो ये कॉ-, अ, ये पॉजिटिव चार्ज कैपिटल क्यू है और इसका वैल्यू बहुत ज़्यादा है in comparison to Q naught. Q naught की वैल्यू बिल्कुल नियरली जीरो है, ठीक है, ऐसे समझ सकते हो। तो ये रखा है। अब क्या होगा, यहाँ पर क्यू नॉट पर फोर्स लगेगा कैपिटल क्यू की वजह से इधर की तरफ, क्योंकि दोनों पॉजिटिव है, ये भी पॉजिटिव है, ये भी पॉजिटिव है, तो फोर्स लग रहा होगा एफ इधर। अब मान लो ये, ये, अ, दोनों के बीच का डिस्टेंस है आर, तो एफ को मैं कैसे लिख सकता हूँ, एफ वेक्टर हो जाएगा A Q Q naught upon R square, ठीक है। और अगर एफ वेक्टर के फॉर्म में लिख रहा हूँ तो ये फोर्स किधर लगेगा, क्यू नॉट पर फोर्स किधर लगेगा, आर कैप की डायरेक्शन में, आर कैप की डायरेक्शन, आर कैप की डायरेक्शन इधर होगी, ठीक है, इधर, तो इधर हो गया आर कैप की डायरेक्शन, ठीक है। तो ये हो गया फोर्स ऑन क्यू नॉट। क्या है force on Q naught due to
Q, ठीक है। फिर क्या बोल रहा है, we define electric field due to the source charge, due to the source charge मतलब सोर्स चार्ज का खुद का इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे बोल सकते हैं। At the location of test charge to be electric force on the test charge per unit charge. तो जो इलेक्ट्रिक फील्ड डिफाइन करेंगे ना, वो क्यू नॉट पर जो फोर्स होगा ना, इलेक्ट्रिक फील्ड कहाँ कहाँ डिफाइन कर रहा हूँ मैं, electric field E at P vector form में। तो ये होगा जो फोर्स होगा ना, पी पर फोर्स मतलब क्यू नॉट पर फोर्स अपॉन क्यू नॉट का आ, मतलब डिवाइड कर देंगे, मतलब यूनिट चार्ज ऐसे बोल सकते हैं, पर यूनिट चार्ज, ठीक है, पर यूनिट चार्ज, ओके। तो इस तरह से हम इलेक्ट्रिक फील्ड निकाल लेंगे, ठीक है। To be more specific, the electric field vector E at a point in space is defined as the electric force F E active on a positive charge, positive charge Q naught placed at the point divided by the test charge, simple ये, ठीक है। अब क्यू नॉट हमने बाई कंडीशन क्यू नॉट को क्या माना है, क्यू नॉट क्या है, जीरो। तो यहाँ पर लिमिट लगा के ऐसे लिखते हैं इसको सही तरीके से, तो limit Q naught tends to zero F vector upon Q naught, ठीक है, ओके। अब इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन किधर होगी, तो यहाँ से देख सकते हो आप, यहाँ से देख सकते हो कि इलेक्ट्रिक फील्ड की वही डायरेक्शन होगी जो फोर्स की डायरेक्शन है, ठीक है। क्यू नॉट को पॉजिटिव लेना होता है हमेशा, पॉजिटिव लेंगे, ठीक है, ओके। तो क्यू नॉट पॉजिटिव है, क्यू नॉट पर जो भी फोर्स की डायरेक्शन होगी वही क्या होगी, उस उसके पास उस पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन होगी ड्यू टू द सोर्स, ठीक है। तो this is the electric field, electric field due to source charge at source charge, due to source charge, ठीक है। इसको थोड़ा सा और सही से लिखता हूँ, electric field at point P due to due to source charge, ठीक है। और ये पी पॉइंट कौन सा पॉइंट है, this P point is where Q naught is placed, ठीक है। जहां पर क्यू नॉट रखा है वहीं पर क्यू नॉट रखा है, वहीं पर फोर्स है उस पर, और उसी फोर्स से हमने इलेक्ट्रिक फील्ड निकाला है, ठीक है। तो पी पॉइंट पर क्यू की वजह से जो फोर्स आएगा वो क्या आएगा, ये आ जाएगा, ठीक है। अब इसको और सही से लिख लेते हैं। अब हाँ सॉरी, एक चीज़ और देखो, नेगेटिव चार्ज के लिए क्या हो जाएगा, तो नेगेटिव चार्ज के लिए यहाँ पर देखो नेगेटिव चार्ज ये है माइनस क्यू, और यहाँ पर ये प्लस क्यू है, प्लस क्यू नॉट है, तो इस पर फोर्स किधर लगेगा, इधर लगेगा, किधर लगेगा,
अट्रैक्टिव होगा तो इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन किधर होगी, इधर ही, और सेम मैग्नीट्यूड में सेम होगा लेकिन डायरेक्शन इस टाइम डिफरेंट हो जाएगी, ठीक है, ओके। वहीं अगर पॉजिटिव चार्ज क्यू नॉट को इलेक्ट किसी दूसरे इलेक्ट्रिक फील्ड में रखते हैं, जैसे यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड इस तरह से दे रखा है, ठीक है, इस इलेक्ट्रिक फील्ड में किसी पॉजिटिव चार्ज क्यू नॉट को रखेंगे तो उस पर फोर्स लगेगा इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन में। जैसे यहाँ पर है, यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड इधर है तो इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है ना, इलेक्ट्रिक फील्ड किधर है, इधर की तरफ है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है, ऐसे समझ सकते हो, ठीक है, क्यू नॉट पर। यहाँ पर देखो अगर ये माइनस क्यू चार्ज है, सॉरी हाँ ये क्यू नॉट है, पॉजिटिव चार्ज है, ठीक है, अब इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन ऐसे है तो इस पर किधर लगेगा फोर्स, इधर ही, ठीक है। अगर पॉजिटिव चार्ज है, ये क्या था, पॉजिटिव चार्ज था, क्या था ये, positive charge plus Q naught, ठीक है, प्लस क्यू नॉट था ये, तो plus Q naught electric field में रखा है तो इस पर फोर्स किधर लगेगा, इलेक्ट्रिक फील्ड डायरेक्शन में। इधर प्लस क्यू नॉट इस इलेक्ट्रिक फील्ड में रखा है मान लो, तो इधर फोर्स किधर लगेगा, इधर की तरफ, ठीक है, ऐसे समझ सकते हो। और वहीं अगर माइनस क्यू चार्ज होगा तो क्या होगा, अगर ये माइनस क्यू चार्ज है, क्या है ये माइनस क्यू चार्ज, मान लो ये वाला यहाँ पर देखते हो, यहाँ पर माइनस क्यू चार्ज ये होता तो इधर इस पर फोर्स किधर लगता, इधर की तरफ लगता, फोर्स किधर लगता, इधर कैपिटल क्यू की तरफ, कैपिटल कैपिटल क्यू की तरफ फोर्स लगता तो इलेक्ट्रिक फील्ड भी किधर होता, सॉरी वेट, हाँ, तो जैसे प्लस क्यू चार्ज का इलेक्ट्रिक फील्ड मान लो इधर की तरफ, इधर डायरेक्शन में, ठीक है, इधर की डायरेक्शन में, ठीक है, और यहाँ पर अगर माइनस क्यू चार्ज होता तो उस पर फोर्स किधर लगता, इसकी तरफ, ठीक है। तो ऐसे समझ सकते हो इलेक्ट्रिक फील्ड के अपोजिट डायरेक्शन में इस पर फोर्स लग रहा है इस तरह से। तो सिंपल बात है कि प्लस चार्ज हो वो कैपिटल इलेक्ट्रिक फील्ड ई में रखा हो तो इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन में फोर्स लगेगा, ठीक है, ऐसे। वहीं इलेक्ट्रिक फील्ड वही माइनस क्यू चार्ज होगा तो वो इलेक्ट्रिक फील्ड के अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लगाएगा, ठीक है, सिंपल। मतलब माइनस क्यू चार्ज पर इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से एक फोर्स लगेगा उसकी इलेक्ट्रिक फील्ड के अपोजिट डायरेक्शन में, ठीक है, इस तरह से। नेक्स्ट पढ़ते हैं। The direction of E will be the same as of uh, a vector. The magnitude of the test charge is kept small because the otherwise it may disturb the original charge distribu-, distribution and we will get electric field due to disturbed configuration and not original. ठीक है, तो मान लो अगर मान लो ये प्लस क्यू का, ये वाले प्लस क्यू का चार्ज निकालना है, ठीक है, सॉरी यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है ई नॉट, ई पॉइंट पी पर, ठीक है, और वहीं पर क्या रखा है, क्यू नॉट रखा है, ठीक है। तो ये क्यू नॉट भी अगर मान लो क्यू नॉट पर खुद का चार्ज यहाँ पर जैसे बोला ना कि
कि चार्ज को स्मॉल रखना है। अगर चार्ज को स्मॉल ना रखे तो it may disturb the original charge configuration, ठीक है, चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन सॉरी। तो यहाँ इसकी वजह से मान लो इलेक्ट्रिक फील्ड कैपिटल क्यू की वजह से यहाँ इस पर इलेक्ट्रिक फील्ड मान लो इधर की तरफ आ रहा है ई वन, ठीक है, वन। अब क्यू नॉट की वजह से भी तो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा, क्यू नॉट मान लो पॉजिटिव और ये मतलब अगर इसका चार्ज ज़्यादा है तो इसका भी कुछ इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे होगा अपोजिट डायरेक्शन में, ठीक है, ई प्राइम मान लो। तो ये क्या है, एक, एक तरह से ये मतलब दोनों मिलके यहाँ पर एक नेट चार्ज कुछ नेट इलेक्ट्रिक फील्ड बनाएंगे, जो कि इसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड थोड़ा सा चेंज हो जाएगा, ऐसे बात है, ठीक है। तो यहाँ पर वो स-, जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा वो सेम नहीं होगा जैसे ई है अभी इस टाइम ई वन, ठीक है, कहने का मतलब ये है। तो ओके, तो सिंपल कुछ नहीं है, यहाँ पर इसका इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो मानना चाहिए, ये जीरो होगा तभी इसका इलेक्ट्रिक फील्ड आएगा, वो इस तरह से निकाल सकते हैं हम, ठीक है। तो ओके, अब एक चीज़ और देख लेते हैं कि यूनिट क्या होगा भाई इलेक्ट्रिक, इसका इलेक्ट्रिक फील्ड का। तो इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ से देखोगे तो एफ अपॉन क्यू है, तो यूनिट क्या हो जाएगा इस, इसका न्यूटन पर कूलम, ओके, ये हो जाएगा यूनि-, यूनिट। और ये डायमेंशन वगैरह तो आप निकाल लेना, कुछ नहीं है इसमें, एफ की डायमेंशन रख देना और सी का होता है ए टी, तो हो जाएगा, ठीक है। अब ये a point charge in is, uh, in electric, uh, field, ठीक है। What happens if a point charge Q naught is placed at any point in an electric field produced by some, uh, stationary charges, ठीक है। तो यही बोल रहे हैं कि इलेक्ट्रिक फील्ड में कोई, uh, क्यू नॉट रखा है, ठीक है, ठीक है। Let this electric field be E vector, charge Q naught will experience a force, हाँ ठीक है। Let this force be, uh, F vector, then the value of electric field at that point must be. तो ये इस पर जो क्यू नॉट पर फोर्स कितना होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन में लगेगा क्यू नॉट पर, क्योंकि क्यू नॉट पॉजिटिव है तो इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन में लगेगा। तो इसकी वैल्यू होती है एफ बराबर क्यू नॉट ई, ठीक है। तो ठीक है, और ये इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू इसी पॉइंट पर जहां पर क्यू नॉट रखा है वहां पर ही इसकी वैल्यू, अ, है, ठीक है, ई, ओके। अब बोला this is the force on Q naught by E, capital E, Q naught has no contribution in E. E क्या है, ये वाला ई क्या है, ये ई, अ, एक्सटर्नल, एक्सटर्नल सोर्स का इलेक्ट्रिक फील्ड है। क्या है, एक्सटर्नल सोर्स का इलेक्ट्रिक फील्ड है, इसका खुद का नहीं है, ठीक है। ये तो किसी दूसरे के फील्ड में रखा है, दूसरे के फील्ड में रखेगा तो कुछ फोर्स फील करेगा, वही फोर्स ये है, ठीक है।
It means a charge particle can experience force due to the field produced by other charge particles, ठीक है। तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड जैसे यहाँ पर, यहाँ पर देखा था आपने, देखा था यहाँ पर, तो यहाँ पर क्यू की वजह से ये इलेक्ट्रिक फील्ड था ना ई, तो इस ई की वजह से ये क्यू नॉट फोर्स फील कर रहा था, जो किधर था, इधर की डायरेक्शन में, ठीक है, किधर था, ऐसे, ठीक है। तो वही है यहाँ पर, okay, but, uh, but not due to the field produce by itself. तो ये जो फोर्स, ये खुद, खुद ऐसा नहीं है खुद फील्ड प्रोड्यूस करके खुद ही फोर्स फील करे, ऐसा नहीं है, ठीक है। तो ये सिर्फ कोई भी, कोई भी चार्ज होगा वो दूसरे के फील्ड के कारण ही फोर्स फील कर सकता है। ये नहीं कि खुद का फील्ड प्रोड्यूस किया और खुद ही आग में जल रहा है, ठीक है, ऐसा नहीं होगा, ठीक है। मतलब खुद ही फोर्स फील कर रहा है, खुद का ही फील्ड, अ, जनरेट करके, ऐसा नहीं होगा, ओके। अब ये electric field due to an isolated, uh, point charge, तो वही है जैसे अभी, अभी जो हमने केस पढ़ा था, अ, जिसमें क्यू चार्ज रखा था और क्यू, मतलब क्यू चार्ज था, कैपिटल क्यू था और उधर क्यू नॉट था, तो क्यू नॉट, अ, जो इलेक्ट्रिक फील्ड, जो इलेक्ट्रिक फील्ड का जो फॉर्मूला आया था वो क्या था, इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला था वो था एफ अपॉन क्यू नॉट। अब हमको पता है कि ये, अ, सॉरी वेक्टर फॉर्म में लिख देता हूँ। अब हमको पता है एफ वेक्टर क्या होगा, एफ वेक्टर होगा A capital Q Q naught upon R square और आर कैप होगा, ठीक है, आर कैप, ये आर है ना, तो इधर की डायरेक्शन में तो फोर्स लग रहा होगा आर कैप की डायरेक्शन में, ठीक है। एफ वेक्टर को यहाँ पर रख देंगे तो ई वेक्टर हो जाएगा, क्यू नॉट से क्यू नॉट कट जाएगा, तो A Q upon R square R cap, तो ये आ गया पॉइंट चार्ज की वजह से फोर्स, ओके। और हम्म, तो यहाँ पर देख सकते हो, अगर, अ, यहाँ पर देख सकते हो अगर क्यू पॉजिटिव था तो इलेक्ट्रिक फील्ड कैसे था, ऐसे था, ठीक है। तो पी पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड कैसे होगा, ऐसे। अगर ये मा-, माइनस क्यू चार्ज होता, ठीक है, तो माइनस क्यू चार्ज होता, यहाँ पर माइनस क्यू चार्ज होता तो फोर्स कैसे लगता, ऐसे लगता फोर्स, और जिधर फोर्स लगता तो क्यू नॉट पर, अ, इलेक्ट्रिक फील्ड भी इधर ही लगता, ठीक है, क्यू नॉट पर इलेक्ट्रिक फील्ड भी इधर ही होता, ठीक है। तो माइनस क्यू चार्ज है तो इस पर इलेक्ट्रिक फील्ड किधर होगा, अ, पी पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड किधर होगा, इधर की तरफ जिधर चार्ज है, ठीक है। तो ओके, और इसने यहाँ पर क्या लिखा है, यहाँ पर इसने आर कैप को आर वेक्टर अपॉन, अ, आर मतलब आर कर दिया है, मॉड्यूलस ऑफ आर वेक्टर। तो ये इसको यहाँ पर पुट करोगे तो मतलब इसको यहाँ पर आर कैप की जब पुट करोगे तो ए क्यू अपॉन आर क्यू हो जाएगा, तो ये हो जाएगा कुछ A capital Q upon R Q आर आर क्यू और आर वेक्टर, ठीक है, इस तरह से। हम्म, ओके, ये है कि इलेक्ट्रिक, अब ये बोल रहा है electric field due to a point charge in vector notation. तो वेक्टर नोटेशन में व्हाट, अब क्वेश्चन में पूछ रहा है electric field due to a point charge in vector notation, ठीक है। तो वेक्टर नोटेशन में कैसे निकालना है, तो ऐसे समझ सकते हैं कि एक जैसे यहाँ पर क्या दे रखा है, यहाँ पर पॉइंट, यहाँ पर क्यू नॉट रखा है, ठीक है। तो ओके करते हैं इसको, कुछ नहीं है। तो ये मान लो ये ओरिजिन है, तो ओरिजिन से आर वेक्टर पर आर, आर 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 वेक्टर मान लेते हैं इसको, सॉरी इसको मान लेते हैं आर वन वेक्टर। तो ये क्यू वाला चार्ज कहाँ रखा है, आर वन वेक्टर पर, और ये, अ, क्यू नॉट कहाँ रखा है, क्यू नॉट रखा है आर टू वेक्टर पर, let R two vector, R two vector, और एक यहाँ से ये आर वेक्टर है, ठीक है। जैसे हम ये आर वेक्टर ले रहे थे, हम यहाँ पर ले रहे थे, यहाँ पे ले रहे थे ये वाला आर वेक्टर, तो ऐसे ही यहाँ पर, आ, ये वाला आर वेक्टर कहाँ है, क्यू से क्यू नॉट की तरफ, ठीक है। अब ये बताओ फोर्स किधर लगेगा भाई इस पर, क्यू नॉट पर, क्यू नॉट पर फोर्स इधर लगेगा, क्यू नॉट पर फोर्स किधर लगेगा, इधर, अरे तेरी इधर लगेगा, ठीक है, एफ वेक्टर। अब हमने पता है कि इलेक्ट्रिक फील्ड क्यू, ये पॉइंट पी है, तो पी पर इलेक्ट्रिक फील्ड क्या हो जाएगा, F vector upon Q naught, simple. अब एफ वेक्टर कैसे निकालेंगे, तो एफ वेक्टर निकालने के लिए पहले तो एफ वेक्टर हो, मतलब एफ वेक्टर सिंपल निकाल भी सकते हो, जैसे A, A capital Q Q upon ये वाली जो है ना, ये वाली, ये वाला आर वेक्टर, तो उसके मॉड्यूलस का होल स्क्वायर, तो इसको मैं आर स्क्वायर ही बोल दूँ, बोल दे रहा हूँ, ठीक है, आर स्क्वायर, ठीक है। और ये हो जाएगा आर कैप, या फिर मैं इसको क्यू के फॉर्म में लिख सकता हूँ, आर क्यू आर वेक्टर, ठीक है। अब एक चीज़ देखो कि इन तीनों वेक्टर में रिलेशन क्या आएगा, जैसे आर वन वेक्टर और आर वेक्टर और ये हो जाएगा are to vector. तो according to vector sum, vector sum तो ये हो जाएगा R one vector plus R vector equal to हो जाएगा are to vector. तो आर वेक्टर क्या हो जाएगा, आर वेक्टर हो जाएगा R two vector minus R one vector, ठीक है। तो तुम्हारा ई फील्ड आएगा जो वो आएगा F vector upon Q naught, तो क्यू नॉट से क्यू नॉट कैंसिल हो जाएगा, क्यू नॉट है सॉरी, तो क्यू नॉट से क्यू नॉट कैंसिल हो जाएगा, तो A Q upon R Q, और आर वेक्टर क्या हो जाएगा, R two vector minus R one vector. अब देख लो आर, are to vector ये वाला है, क्यू नॉट है, क्यू नॉट का पोजीशन वेक्टर है are to vector, और आर वन वेक्टर क्या है, कैपिटल क्यू का पोजीशन वेक्टर, ठीक है। तो ये आ गया आपका, यहाँ पर इसने कार्टेशियन कोऑर्डिनेट पर रख लिया तो कुछ फर्क नहीं पड़ता उससे, ठीक है। तो इस तरह से आ जाएगा आपका electric field due to point charge in vector notation. Vector notation यहाँ पर पॉइंट्स जो क्यू और क्यू नॉट हैं इनके vectors दे रखे हैं, ठीक है, इनके पॉइंट्स दे रखे हैं, तो उससे हम वेक्टर निकालेंगे R one vector R two vector, ठीक है, ओके। यहाँ पर ये देख लेना कि are to, are to क्या है, R two position of Q naught है, क्या है, position of, of Q naught, और ये क्या है, पोजीशन ऑफ, कैपिटल क्यू, और आर क्या है, आर है द मैग्नीट्यूड ऑफ, मतलब दोनों के, दोनों के बीच का जो डिस्प्लेसमेंट होगा, दोनों के बीच का दो, दोनों मतलब, पोजीशंस का जो डिफरेंस होगा, ठीक है, या क्यू और क्यू नॉट के बीच का जो डिस्प्लेसमेंट होगा उसी का मॉड्यूलस है आर, ठीक है, ठीक है, ओके। तो ये हो गया। नेक्स्ट पढ़ते हैं।
तो नेक्स्ट आपका graphical variation of electric field on X axis due to a point charge. तो यहाँ पर एक पॉइंट चार्ज है जैसे प्लस क्यू, तो ये ओरिजिन पर रखा है, हैं, और इधर एक माइनस चार्ज है, तो इनके लिए ग्राफ बनाना है, किस तरह से ग्राफ होगा, ठीक है। अब देखो आप इलेक्ट्रिक फील्ड जो होगा आपका, अ, जैसे ये इलेक्ट्रिक फील्ड मतलब positive x direction electric field कैसे होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड का वैल्यू क्या होगा पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में, वो होगा E vector equal to A Q upon X square X cap, ये होगा, ये होगा ना। तो एक्स कैप की डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड होगा आपका, अ, यहाँ पर ये जो वाई एक्सिस है ये आपका इलेक्ट्रिक फील्ड वो, अ, की डायरेक्ट मतलब, अ, एक्सिस है, एंड एक्स एक्सिस क्या है एक्स, ठीक है।
मतलब एक्स एक्सिस पे क्या वेरी होगा, एक्स, ठीक है। तो जैसे जैसे एक्स बढ़ेगा, जैसे जैसे एक्स बढ़ेगा तो एक्स स्क्वायर नीचे बढ़ेगा, तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगा, डिक्रीजिंग होने लगेगा। जैसे जैसे एक्स बढ़ेगा आपका, जैसे जैसे, अ, जैसे जैसे एक्स बढ़ेगा आपका, जैसे जैसे एक्स बढ़ेगा आपका, अ, इलेक्ट्रिक फील्ड क्या करेगा, डिक्रीज करेगा, ठीक है। जब एक्स इनफाइनाइट होगा, जब एक्स, अ, सॉरी हाँ, जब एक्स इनफाइनाइट होगा, एक्स इनफाइनाइट हो जाएगा तो यहाँ पर एक्स स्क्वायर इनफाइनाइट हो जाएगा, तो ए क्यू अपॉन एक्स स्क्वायर क्या हो जाएगा, जीरो, ई टेंस टू जीरो। मतलब जैसे जैसे एक्स इनफाइनाइट की तरफ जाएगा इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगा, फिर डिक्रीज होते होते जीरो की तरफ चलने लगेगा। जब एक्स जीरो होगा, जब एक्स नियरली जीरो होगा, टेंस टू जीरो होगा, यहाँ का ही एक्स की वैल्यू होगा, तो यहाँ कहीं एक्स की वैल्यू मतलब इधर, इधर कहीं एक्स की वैल्यू होगा, तो वहाँ पर आपका इलेक्ट्रिक फील्ड कितना होगा, अ, एक्स टेंड्स टू इनफाइनाइट करेंगे तो ये वैल्यू बहुत छोटी होती जाएगी और इसका डिवाइड, इसमें इस छोटी सी वैल्यू को डिवाइड होगा तो इलेक्ट्रिक फील्ड इनफाइनाइट की तरफ, अ, जाने लगेगा इस तरह से। तो ग्राफ कुछ इस तरह से आ-, आएगा आपका, कुछ डिक्रीजिंग टाइप ग्राफ आएगा, ओके। और क्योंकि देखो A Q upon X square इधर की डायरेक्शन में पॉजिटिव है, मतलब पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में, अ, ये पॉजिटिव, देखो चार्ज तो पॉजिटिव है और इसकी वैल्यू पॉजिटिव है और एक्स स्क्वायर भी क्या रहे-, क्या रहेगा, पॉजिटिव रहेगा, ठीक है। और ये एक्स कैप इधर की डायरेक्शन में किधर होगा, ऐसे, तो ओवरऑल आपका इलेक्ट्रिक फील्ड क्या रहेगा, ऐसे यहाँ प्लस साइन आएगा, तो इसलिए प्लस साइन आएगा तो ए-, इससे ऊपर की तरफ ग्राफ बनेगा, इधर ऐसे ग्राफ बनेगा आपका प्लस साइन की वजह से, ठीक है। प्लस साइन की वजह से क्या बनेगा, ग्राफ ऊपर, जो एक्स एक्सिस है उससे ऊपर बनेगा प्लस साइन की वजह से, ठीक है। अब इधर देखो आप, तो इधर आपका A Q upon X square ये माइनस एक्स कैप होगा क्योंकि नेगेटिव एक्स डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड होगा इधर की तरफ, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखोगे फिर से वही एक्स टेंड्स टू जीरो पर इलेक्ट्रिक फील्ड आप, आपका माइनस इनफाइनाइट की तरफ जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये A Q upon X square ये तो पॉजिटिव होगा, लेकिन ये माइनस साइन की वजह से क्या हो जाएगा, माइनस इनफाइनाइट की तरफ इलेक्ट्रिक फील्ड जाएगा। तो माइनस इनफाइनाइट ये ई लाइन है तो इसका माइनस, माइनस किधर है, नीचे की तरफ इधर, ठीक है। तो एक्स टेंड्स टू जीरो पर ये माइनस की तरफ जा रहा होगा, माइनस इनफाइनाइट की तरफ। जब x tends to minus infinite होगा तो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर माइनस इनफाइनाइट रखेंगे तो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो इस तरह से ग्राफ, अ, माइनस जैसे जैसे एक्स, एक्स माइनस इनफाइनाइट जाएगा तो इलेक्ट्रिक फील्ड आपका जीरो की तरफ बढ़ता जाएगा, ओके ओके। तो ये हो गया आपका, अ, पॉजिटिव चार्ज की वजह से था आपका ये, ये किसकी वजह से, किसकी वजह से था, पॉजिटिव चार्ज की वजह से। अब ऐसे ही नेगेटिव चार्ज की वजह से भी देख लेते हैं। तो ये रहा आपका नेगेटिव चार्ज, यहाँ पर नेगेटिव चार्ज रखा है इस बार। तो पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड किधर है, मतलब इस वाले रीजन में इलेक्ट्रिक फील्ड कैसे है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा A Q upon X square minus X cap होगा, माइनस एक्स, अ, कैप होगा, ठीक है, क्योंकि नेगेटिव चार्ज इधर है तो नेगेटिव चार्ज की इधर की तरफ इलेक्ट्रिक फील्ड होगा।
इधर नेगेटिव चार्ज की इधर की तरफ इलेक्ट्रिक फील्ड होगा, मतलब नेगेटिव चार्ज की, आ, की तरफ इलेक्ट्रिक फील्ड होता है ना, तो इधर, इधर देखो, इस रीजन में देखोगे तो इलेक्ट्रिक फील्ड कैसे होगा, ऐसे होगा, ठीक है। तो मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड होगा A Q upon X square और माइनस एक्स कैप, ठीक है। ये एक्स एज पर इलेक्ट्रिक फील्ड है, यहाँ पर, यहाँ पर एक्स एज, एक्स एज पर इलेक्ट्रिक फील्ड, ओके। तो A Q upon X square, तो सेम यहाँ पर करेंगे, एक्स टेंड्स टू जीरो होगा तो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या हो जाएगा, माइनस इनफाइनाइट। तो कहाँ से स्टार्ट होगा, ये इलेक्ट्रिक फील्ड की लाइन है, तो माइनस इनफाइनाइट नीचे की तरफ यहाँ होगा कहीं, तो यहाँ से इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे स्टार्ट हो रहा होगा, ठीक है। और वहीं elect, x tends to infinite करेंगे, प्लस इनफाइनाइट मतलब इधर की तरफ कहीं x tends to plus infinite करेंगे तो इलेक्ट्रिक फील्ड का क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ओके। तो जैसे जैसे इधर की तरफ एक्स की तरफ जाएंगे इधर की तरफ, तो इलेक्ट्रिक फील्ड आपकी जो इलेक्ट्रिक फील्ड जो ग्राफ है आपका जीरो की तरफ बढ़ने लगेगा, ओके। I think आपको समझ में आ गया होगा। ऐसे यहाँ देख लो, यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड कैसे होगा, ऐसे होगा, मतलब इस डायरेक्ट इस, इस वाले रीजन में, आ, मतलब यहाँ पर इस जगह पर इलेक्ट्रिक फील्ड कैसे होगा, इस तरह से होगा, मतलब एक्स एक्स पर नेगेटिव एक्स डायरेक्ट, एक्स पर इलेक्ट्रिक फील्ड कैसे होगा, ऐसे होगा, ठीक है। तो, तो ये हो जाएगा A Q upon X square और एक्स कैप होगा, क्योंकि ये, ये डायरेक्शन कैसी है, पॉजिटिव एक्स कैप की तरफ, ठीक है। तो जब एक्स टेंड्स टू जीरो होगा इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगा, infinite, x tends to zero पर इलेक्ट्रिक फील्ड क्या हो जाएगा, इनफाइनाइट। और ये प्लस इनफाइनाइट की तरफ होगा तो ई का प्लस इनफाइनाइट की तरफ होगा ऊपर की तरफ, तो ये वाली जो ग्राफ है इलेक्ट्रिक फील्ड का ग्राफ है वो प्लस इनफाइनाइट की तरफ जा रहा होगा, ठीक है। जब x tends to minus infinite होगा तो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या जा, कि, किधर जाएगा, जीरो की तरफ, ठीक है। तो यहाँ पर एक्स टेंड्स टू जीरो रखेंगे तो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या हो जाएगा, जीरो, लेकिन रहेगा पॉजिटिव ही, तो ऊपर की तरफ ग्राफ रहेगा, तो कुछ इस तरह से आ, रहेगा, ठीक है। इधर माइनस इनफाइनाइट है, एक्स की वैल्यू माइनस इनफाइनाइट, तो ये वाला ग्राफ माइनस इनफाइनाइट तक जाते जाते जीरो पर टच करने वाला होगा, लेकिन करेगा नहीं क्योंकि इनफाइनाइट चलता ही रहेगा और ग्राफ भी आपका चलता ही रहेगा, कभी टच नहीं करेगा, ओके। तो हम्म, तो नेक्स्ट देखते हैं आपका, तो नेक्स्ट है आपका electric field due to, electric field intensity due to a group of charges. तो बहुत सारे चार्ज रखे हैं, मान लो जैसे यहाँ पर देखो आप, Q one, Q two, Q three, dot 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 Q N, ठीक है, इस तरह से। और सबका जो पोजीशन वेक्टर है, क्यू वन का वेक्टर है ओरिजिन से position vector R one vector, Q two का are to vector, Q three का है R three vector and Q N का है आर एन वेक्टर हो जाएगा। एंड uh, मुझे एक पी पॉइंट है जहाँ पर इन सभी चार्जेस की वजह से, सभी चार्जेस की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड फाइंड करना है। तो जैसे आपको पता है कि पॉइंट पी पर एक टेस्ट चार्ज मानते हैं, तो उस टेस्ट चार्ज पर जैसे क्यू नॉट मानते हैं, मान लो क्यू नॉट मानते हैं, क्या मानते हैं, क्यू नॉट मानते हैं, ठीक है, क्या मानते हैं ये क्यू नॉट, तो क्यू नॉट पर जो नेट फोर्स आएगा उस फोर्स में क्यू नॉट को डिवाइड कर देंगे पर यूनिट, अ, अ, चार्ज जो फोर्स होता है वही तो होता है इलेक्ट्रिक फील्ड। तो हमने ऐसा ऑलरेडी पढ़ चुका है, हमने जो प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन में पढ़ा था कि जैसे कोई चार्ज इधर रखा है तो इन चार्ज की वजह से इस पर जो फोर्स लगेगा, फोर्स लगेगा, इन चार्ज की वजह से फोर्स लगेगा, वो जो फोर्स आएगा according to, uh, according to, uh, superposition principle, तो फोर्स होगा जो एफ नेट होगा आपका एफ वन वेक्टर प्लस या F vector upon, uh, sorry F vector on two, F vector on, uh, sorry on Q naught मतलब पी, तो ये होगा आपका F, uh, on P due to one plus F vector on P due to two plus F vector, uh, on P due to three plus dot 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 plus F upon F vector, uh, due to N, nth charge, ठीक है, इस तरह से। और इलेक्ट्रिक फील्ड ऑन पी निकालूंगा मैं, और इलेक्ट्रिक फील्ड ऑन पी निकालूंगा तो वो हो जाएगा एफ, अ, ऑन पी, मतलब पी पॉइंट पर रखे हुए चार्ज पर टोटल फोर्स जो कि हो जाएगा आपका F P divided by Q naught, उस चार्ज की वैल्यू क्या होगी क्यू नॉट। तो इसको आप जब करोगे, आप सुपरपोजिशन प्रिंसिपल को यहाँ लगाओगे, मतलब इनकी वैल्यू निकालोगे, इनकी वैल्यू निकालोगे तो वो, और इसमें डिवाइड कर दोगे तो वो कुछ इस तरह से ही आ जाएगा कि electric field E one upon E two E three इस तरह से, मतलब इस चार्ज की वजह से यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड, इस चार्ज की वजह से यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड, ये हो जाएगा ई टू, इसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड ई वन, इसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड ई थ्री ऐसे, और इसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे Q N, E N sorry. तो इन सबको यहाँ पर इस तरह से जुड़ जाएंगे। देखो एफ वन मतलब F one upon Q no, Q naught आएगा तो वो हो जाएगा आपका E one, F P two upon Q naught आएगा तो वो हो जाएगा आपका E two, F P three upon Q naught आएगा तो वो हो जाएगा आपका ई थ्री, एंड ऐसे ही एफ वेक्टर, अ, पी एन आएगा अपॉन क्यू नॉट करेंगे तो वो आज हो जाएगा आपका ई एन वेक्टर। ओके, तो अब जैसे आपको पता है कि ई वन कैसे निकालेंगे हम, ई वन निकालेंगे कि A, A into Q one upon this vector का, अ, मॉड्यूलस का स्क्वायर, स्क्वायर इस तरह से, एंड इसी की डायरेक्शन। तो ए क्यू वन ये हो जाएगा A Q one upon R P one vector, मतलब आर एक वेक्टर जो आर पी से वन की तरफ हो, आर पी वन वेक्टर का होल स्क्वायर, क्योंकि ये अगर पॉजिटिव चार्ज है तो डायरेक्शन भी किधर होगी आर पी वन, ठीक है, इस तरह से। एंड, uh, ऐसे ही, ऐसे ही ई टू निकाल लेंगे तो यहाँ पर क्यू वन की जगह पर टू हो जाएगा, यहाँ पर, अ, वन की जगह पर टू हो जाएगा, यहाँ पर टू हो जाएगा, यहाँ पर टू हो जाएगा, एक की जगह पर क्या हो जाएगा टू हो जाएगा। अब आर पी वन वेक्टर निकालेंगे तो आर पी वन वेक्टर होगा आपका, यहाँ से देखो आर पी वन वेक्टर, तो आर पी वन वेक्टर होगा मतलब, अ, दिस वेक्टर, सॉरी, अ, जैसे R one vector plus this vector R P one vector इक्वल टू हो जाएगा आर पी वेक्टर, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका आर पी वन वेक्टर हो जाएगा, सिंपल हमने जैसे पढ़ाया already, R P vector minus R one vector, okay. And R P one की डायरेक्शन हो जाएगी आर पी वन वेक्टर, ये R P one vector upon R P one vector का मॉड्यूलस, ये भी पढ़ा हमने vectors में। तो यहाँ आर पी वन वेक्टर की वैल्यू रख देंगे R P vector minus R one, ये वाली, एंड इसकी भी वैल्यू रख देंगे इसका मॉड्यूलस, ओके, ठीक है, हो गया। तो आपका ई वन वेक्टर हो जाएगा, जैसे ए वन वेक्टर यही था ना, A Q one vector, and यहाँ पर वेक्टर आएगा, सॉरी, इस तरह से, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका ई वन वेक्टर हो जाएगा A Q one upon R P one vector का क्यू, ठीक है। एंड जो, जो, जो ये था, जो ये था आपका वो अब चेंज हो गया R vector upon R vector का मॉडुलस, इस तरह से, ठीक है। तो वो यहाँ पर चेंज कर दिया मैंने, जैसे आप देखोगे ना इधर, मतलब आर पी वन वेक्टर का आर पी वन मॉडुलस को यहाँ, मतलब आर पी वन कैप को मैंने यहाँ रख दिया है, तो इसको रखेंगे तो या फिर इस तरह रखेंगे तो ये हो जाएगा R P one vector upon R P one vector का, आ, ये मतलब ये आएगा, तो ये, ये वाला और ये वाला एक दूसरे से मर्ज करके क्यूब हो जाएंगे, तो कुछ इस तरह से आ जाएगा। और इसमें बाकी वैल्यू रखते हैं तो ई वन वेक्टर हो जाएगा ए क्यू वन अपॉन, इसका रखेंगे वैल्यू तो R P vector minus R one vector, and इसका रखेंगे R P one R P vector minus R one vector, okay. And then हम क्या करेंगे कि जो ई पी वेक्टर होगा, मतलब ऐसे ई वन वेक्टर निकल आएगा, ऐसे क्या निकल आएगा ई वन वेक्टर, ऐसे ही ई टू वेक्टर क्या निकलेगा आपका, ई टू वेक्टर निकलेगा आपका A Q two upon R P vector minus R two vector का cube and R P vector minus R two vector. ऐसे ही आपका जो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड होगा ई पी वेक्टर वो हो जाएगा E one vector plus E two vector फिर next E three vector plus dot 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 E N vector. तो इसको मैं एन मतलब यहाँ पर वन हो जाएगा, नेक्स्ट टू आएगा, नेक्स्ट थ्री आएगा, तो इसको लिख सकता हूँ मैं सब, मतलब सारे को ऐड करूंगा तो लिख दूंगा ए क्यू के, ठीक है। तो जैसे यहाँ पर के की वैल्यू वेरी करेगी वन टू एन तक, और नीचे आएगा R P minus R K, तो जैसे वन है तो ये के आ गया, वन है के, वन के यहाँ पर के, तो सारे के इक्वल टू वन से मतलब ये आ E one vector, K equal to two के लिए E two vector, K equal to dot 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 plus K, K N के लिए मतलब के इक्वल टू एन के लिए ई एन वेक्टर इस तरह से आ जाएगा। तो सब जोड़ देंगे तो कुछ आपका इस तरह से नेट इलेक्ट्रिक फील्ड आएगा। ओके, तो ये हो गया आपका। ओके।
तो इसके बाद आपका क्वेश्चन था इलस्ट्रेशन 1.23। तो क्वेश्चन था two point charges each having charge Q are placed on the X axis at x equal to minus A and x equal to plus A as shown in figure. पहला पूछा है plot the variation of electric field E on the X axis. दूसरा पूछा plot the variation of, uh, electric field on Y axis, ठीक है। फिर पूछा है find the position on Y axis where electric field is maximum. Okay, तो जैसे ये प्लस क्यू चार्ज है और ये प्लस क्यू चार्ज है, तो मुझे ये एक रीजन, दो रीजन और तीन रीजन में और इन चार रीजन में मुझे इलेक्ट्रिक फील्ड का वेरिएशन दिखाना है, मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड का, अ, वेरिएशन ऑन एक्स एक्सिस, मतलब ग्राफ बनाना है एक्स एक्सिस पर, ठीक है। तो कुछ आपका ग्राफ इस तरह से आएगा, जैसे यहाँ पर देखो आप, तो ये प्लस चार्ज है, मतलब चार्ज दोनों प्लस हैं, जैसे ये रहा, ये प्लस चार्ज है क्यू, मतलब x equal to minus A पे रखा है, और इधर ये plus charge Q x equal to plus A पे रखा है। ओके, तो अब देखिए यहाँ पर जो इनसाइड इलेक्ट्रिक फील्ड होगा, मतलब इसकी वजह से, इस देखो इसको मैं पहला चार्ज मान रहा हूँ, इसको मैं पहला चार्ज मान रहा हूँ और इसको मैं दूसरा चार्ज मान रहा हूँ, ठीक है। तो इलेक्ट्रिक फील्ड अब देखते हैं, जैसे इस वाले रीजन में इलेक्ट्रिक फील्ड, इस वाले रीजन में, इस वाले रीजन में इलेक्ट्रिक फील्ड ई वन, मतलब वन की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड, वन की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू क्या आएगी, ये आएगा आपका, अ, ए क्यू वन, मतलब क्यू पॉजिटिव चार्ज है तो क्यू अपॉन, अ, इधर की तरफ वाली डायरेक्शन, ठीक है, मतलब इधर की डिस्टेंस, तो वो हो जाएगी आपका A Q upon X square मान लो, ठीक है, A Q upon X square, मतलब जैसे जस्ट एक मतलब चीज़ों को दिखा रहा हूँ, ठीक है। ये इससे डिस्टेंस है, इस वाले पॉइंट से डिस्टेंस है एक्स, ठीक है, ओके, चार्ज से डिस्टेंस है, ठीक है, बस ऐसे ही दिखा रहा हूँ आपको एक्स स्क्वायर। या फिर आप ऐसे लोगों के यहाँ से एक्स मान रहे हो और यहाँ कहीं इस वाले पॉइंट पर मान लो इस पॉइंट पर एक्स, मतलब एक्स पर इलेक्ट्रिक फील्ड देखना है, तो मान लो यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है, तो इस चार्ज से डिस्टेंस ये वाली हो जाएगी आपकी एक्स, अ, माइनस ए, ठीक है, तो एक्स माइनस ए इस तरह से मैग्नीट्यूड, मतलब एक्स माइनस ए का मैग्नीट्यूड इस तरह से। लेकिन मैं आपको जस्ट ऐसे ही बता रहा हूँ कि मान लो ये आपका डिस्टेंस हो गया आपका एक्स स्क्वायर और इसकी डायरेक्शन किधर होगी, पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन, इस तरह से होगी ना। एंड ई टू हो जाएगा आपका, ई टू हो जाएगा आपका, ई टू देखो ई टू, अ, ये पॉजिटिव चार्ज है, ये, ये पॉजिटिव चार्ज, तो इसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड ये इस पॉइंट पर मान लो यहाँ का इलेक्ट्रिक फील्ड निकाल रहा हूँ, तो इस पॉइंट पर पॉजिटिव इधर होगा इलेक्ट्रिक फील्ड, मतलब, मतलब पॉजिटिव चार्ज की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड दूर, ऐसे इस चार्ज की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे हो रहा था, तो ई वन आपका ऐसे आएगा एंड ई टू कैसे आएगा, ऐसे आएगा।
अब ई वन का यहाँ पर देखोगे कि ई वन का जो मैंने लेंथ है वो ज़्यादा बनाया है in comparison to E two. क्यों? क्योंकि ई वन का मैग्नीट्यूड ज़्यादा होगा इसलिए उसका लेंथ ज़्यादा है। तो यहाँ पर जो नेट, नेट इलेक्ट्रिक फील्ड आएगा वो पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में आ रहा होगा, ठीक है, पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में आ रहा होगा, ठीक है। अब इनकी वैल्यू रखेंगे नीचे, जैसे एक A Q upon X square एक में आ रहा होगा एक्स कैप, और एक में A Q upon X square E two मतलब कैसे आ रहा होगा, A Q upon X square इधर आ रहा होगा माइनस, इधर लिख देता हूँ ई टू आ रहा होगा A Q upon X square, X one X two मान लेते चलो, X one square X two square, ठीक है। और इसकी डायरेक्शन किधर होगी, माइनस एक्स कैप, इस तरह से। तो नेट जो E one minus E two करेंगे, मतलब ई वन और ई टू को दोनों को जोड़ देंगे वेक्टर फॉर्म में, ये मैं दोनों को वेक्टर फॉर्म में जोड़ देंगे, इस तरह से कर देता हूँ, इसको वेक्टर फॉर्म में लिख देता हूँ। ई वन वेक्टर ऐसे लग रहा होगा, ई टू ऐसे लग रहा होगा। तो E one plus E two मतलब इस वाले रीजन में, इस वाले टू वाले रीजन में E one vector plus E two करेंगे बाय यूजिंग सुपरपोजिशन प्रिंसिपल। तो आप इन दोनों को जब ऐड करोगे, मतलब वेक्टर फॉर्म में ऐड करोगे, तो A Q upon X square ये वाला तो पॉजिटिव रहेगा, ये पॉजिटिव रहेगा, लेकिन डोमिनेट कौन सा करेगा, electric field E one dominate कर रहा होगा क्योंकि ये ज़्यादा रहेगा और ई वन ई टू कम रहेगा। तो डोमिनेट जो कर रहेगा तो उसी की तरह वैल्यू आएगी, तो ये पॉजिटिव है तो इसी की तरह पॉजिटिव वैल्यू आएगी, ठीक है। तो पॉजिटिव ग्राफ की तरह बनेगा, मतलब पॉजिटिव वैल्यू आ रही है तो इलेक्ट्रिक फील्ड ऊपर एक्स वाई एक्सिस में, तो पॉजिटिव ग्राफ कैसे बनेगा, ऊपर की तरफ बनेगा ऐसे, ठीक है। ये मतलब नेगेटिव, नेगेटिव एक्स मतलब नेगेटिव वाई डायरेक्शन में, और ये पॉजिटिव वाई है, तो ग्राफ जो बनेगा वो कुछ ऊपर से ही आ रहा होगा, ठीक है। और जब हमें ये भी पता है कि जब एक्स इनफाइनाइट होगा तो ग्राफ क्या होगा, जीरो की तरफ आ रहा होगा। एक्स इनफाइनाइट क्या मतलब एक्स इक्वल टू जीरो पर ग्राफ कैसे आएगा, यहाँ पर आएगा, ठीक है। और जैसे जैसे आपका ग्राफ ये एक्स जीरो आपका, एक्स जीरो का मतलब है चार्ज से ए डिस्टेंस दूर, एक्स जीरो का मतलब चार्ज से ए डिस्टेंस दूर आपका इलेक्ट्रिक फील्ड कितना हो जाएगा, यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड देखोगे इस चार्ज की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड ये होगा और इस चार्ज की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड ये होगा, तो दोनों एक दूसरे से सेम डिस्टेंस पर चार्ज की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड है, तो एक, एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे ओरिजिन पे। तो ओरिजिन पर तो आपका इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होने वाला है। अब देख लो एक्स टेंड्स टू जीरो, मतलब जब एक्स टेंड्स टू मतलब इस वाले चार्ज से जस्ट पास में हो, मतलब इस चार्ज के जस्ट पास में हो यहाँ कहीं, तो यहाँ कहीं एक्स वन तो आपका नियरली जीरो होगा और एक्स टू आपका कितना होगा, एक्स टू हो जाएगा आपका नियरली टू ए, ठीक है। मतलब एक्स टू इस चार्ज से डिस्टेंस है तो एक्स टू हो जाएगा आपका नियरली टू ए, मतलब ए ये रही और ए ये रही, और लेकिन एक्स वन होगा आपका इस पॉइंट पर कहीं, इस पॉइंट पर एक्स वन होगा आपका नियरली जीरो, तो नियरली जीरो तो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या हो जाएगा, इनफाइनाइट की तरफ एक्सटेंड करेगा, बढ़ेगा। तो आपका ग्राफ कुछ इस तरह से आएगा, ठीक है। अब थर्ड वाले रीजन में देख रहे थे, थर्ड वाले रीजन में आप देखोगे कि ई वन जो होगा आपका, मान लो थर्ड वाले रीजन में कहीं इस, इस पॉइंट पर देख रहे हैं हम, ठीक है, इस वाले पॉइंट पर देख रहे हैं, मान लो कहाँ देख रहे हैं, इस वाले पॉइंट पर, ऐसे नहीं यहाँ मान लो, ठीक है, इस वाले पॉइंट पर देख रहे हैं। तो इस वाले पॉइंट पर देखोगे तो ई वन तो इस वजह से, इसकी वजह से, मतलब पहले वन की, पहले वन की, पहले वाले चार्ज की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड था, तो वो होगा ई वन ऐसे, आ, ई वन ऐसे, ठीक है, ई वन वेक्टर। और ई टू वेक्टर होगा इसी पॉइंट पे, ई टू लंबा वेक्टर होगा। क्यों होगा भाई? क्योंकि ई टू का मैग्नीट्यूड ज़्यादा होगा, ठीक है, ओके। तो क्यों भाई? क्योंकि ई वन इसकी वजह से निकाल रहे हैं तो ये ए से काफ़ी ज़्यादा होगा, ए से ज़्यादा होगा, और यहीं पर ई टू निकाल रहे हैं ये डिस्टेंस के लिए, तो ई टू ए से मतलब डिस्टेंस जो होगी ए, ए से कम होगी, तो डिस्टेंस का नीचे स्क्वायर हो रहा है तो ए से मतलब कहने का मतलब जिसकी डिस्टेंस ज़्यादा होगी उसका इलेक्ट्रिक फील्ड कम होगा, सिंपल। तो इस तरह से तो नेट जो इलेक्ट्रिक फील्ड आएगा, पहले तो ई वन ई टू निकाल लेते हैं कितना होगा, तो ई वन हो जाएगा आपका A Q upon X one square, और ये कितना हो जाएगा पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में, एंड ई टू हो जाएगा आपका A Q upon X two square minus X direction में। जब इन दोनों को यहाँ पर इस वाले रीजन में दोनों को एक दूसरे को जोड़ेंगे in the, uh, in, by using vector form, uh, sorry vector, uh, sum, तो आप देखोगे ई टू आपका डोमिनेट करेगा। क्यों? ई टू तो इस वाले रीजन में डोमिनेट करेगा ही। क्यों करेगा? क्योंकि भाई ए ये क्यू टू चार्ज की दूरी है, uh, मतलब इस वाले पॉइंट पर जहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड निकाल रहे हैं उस पॉइंट की क्यू टू चार्ज से डिस्टेंस कम है, तो उसका ई टू ज़्यादा होगा। तो जिसका ई टू मतलब जिसका इलेक्ट्रिक फील्ड ज़्यादा होगा तो उसी की तरह आपका ग्राफ बनाएंगे। तो जैसे यहाँ पर देखो, पहली बात तो ये है कि x इक्वल टू ए, यहाँ पर जीरो पर देखोगे तो इसकी डिस्टेंस ए, इसकी डिस्टेंस ए, दोनों सेम है, तो same amount of, uh, electric field है, लेकिन अपोजिट डायरेक्शन होंगे तो यहाँ तो इलेक्ट्रिक फील्ड आपका जीरो होने वाला है। दूसरा देखोगे जब x इधर होगा, मतलब इधर इधर होगा कहीं, तो इधर मतलब जैसे जैसे इधर बढ़ेंगे इधर बढ़ेंगे आपका इलेक्ट्रिक फील्ड कौन डोमिनेट करेगा, ई टू डोमिनेट करेगा। तो ई टू डोमिनेट करेगा तो यहाँ पर देखोगे आप इलेक्ट्रिक फील्ड किधर होगा, माइनस एक्स डायरेक्शन। तो ग्राफ कैसे बनेगा, नीचे की तरफ बनेगा ग्राफ, नीचे की तरफ ग्राफ बनेगा, ऊपर नहीं बनेगा, ठीक है। तो जो डोमिनेट करेगा उसी का ग्राफ बनेगा। तो ई टू डोमिनेट करेगा तो ई टू का ग्राफ किधर होगा, नेगेटिव, ये माइनस एक्स है ना, तो नेगेटिव इधर नीचे ग्राफ बनेगा, तो नीचे ग्राफ बनेगा, ठीक है भाई। दूसरा ये है कि जैसे ही मतलब जैसे जैसे ई, अ, क्यू टू मतलब, अ, इस वाले चार्ज के पास ज़्यादा क्लोज जाएंगे, क्लोज जाएंगे, क्लोज जाएंगे, तो एक्स टू आपका जो है, एक्स टू आपका नियरली जीरो की तरफ जाएगा और एक्स वन आपका नियरली टू ए की तरफ जाएगा। तो कौन डोमिनेट करेगा, ई टू ही डोमिनेट कर रहा होगा, लेकिन एक्स टू आपका नियरली जीरो की तरफ जा रहा है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड भी आपका माइनस इनफाइनाइट की तरफ एक्सटेंड करेगा, ठीक है। तो ग्राफ कहीं इस तरह से आपका माइनस इनफाइनाइट की तरफ जाता जाएगा। तो ग्राफ कुछ इस तरह से आएगा इस वाले रीजन में, टू और थर्ड में कुछ इस तरह से, ठीक है। अब फोर्थ देख लेते हैं, सॉरी फर्स्ट रीजन देख लेते हैं। तो फर्स्ट रीजन में आपका इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगा, ई वन क्या होगा भाई, तो ई वन होगा आपका वही सेम, ई वन हो जाएगा आपका। ई वन इस चार्ज की वजह से निकाला ना, इस चार्ज की वजह से, क्यू की वजह से, तो ई वन यहाँ पर इस वाले रीजन में इलेक्ट्रिक फील्ड कैसे होगा आपका, मान लो कहीं यहाँ निकाल रहे हैं इस जगह पर, ठीक है। तो ई वन, ई वन तो आपका ऐसे होगा ज़्यादा, मतलब, अ, ई वन ऐसे होगा, ठीक है, और ई टू होगा छोटा सा इसका, अ, मैग्नीट्यूड होगा, ठीक है, इस ई वन के कंपेरिजन में। ई टू भी सॉरी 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 क्योंकि ये पॉजिटिव चार्ज है तो इलेक्ट्रिक फील्ड इस, इस पॉइंट पर निकालना है तो इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे ही होगा, ठीक है। और ई टू भी आपका इलेक्ट्रिक मतलब ई टू चार्ज की वजह से भी, सॉरी ई टू बोल रहा हूँ, क्यू टू क्या बोल रहा हूँ, तो क्यू टू चार्ज की वजह से भी इस पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड कैसे होगा, ऐसे होगा, ठीक है। तो क्यू टू की वजह से भी बता देते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड कैसे होगा, ऐसे होगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखोगे कि अब इनको मैं ऐसे लिख लेता हूँ थोड़ा सा, ए क्यू मतलब क्यू वन हो जाए, ई वन हो जाएगा A Q upon X one square, किधर होगा माइनस एक्स डायरेक्शन में, एंड ई टू हो जाएगा आपका, अ, A Q upon X one square, sorry two square, और ये भी माइनस एक्स डायरेक्शन में। तो दोनों माइनस डायरेक्शन में तो ग्राफ भी किधर बनेगा आपका, नेगेटिव, नेगेटिव की तरफ ग्राफ बनेगा, दोनों ऐड हो जाएंगे, दोनों, दोनों ऐड होके ग्राफ कैसे बनेगा आपका, नेगेटिव बनेगा, मतलब नीचे की तरफ ग्राफ बनेगा। जब एक्स इनफाइनाइट की तरफ होगा, माइनस इनफाइनाइट की तरफ होगा, दोनों एक्स वन और एक्स टू दोनों इनफाइनाइट की तरफ जाएंगे तो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या हो जाएगा, जीरो की तरफ जाएगा। ये मतलब जो ग्राफ है ये आपका जीरो की तरफ एक्सटेंड करेगा। जब एक्स नियरली, अ, जीरो होगा, मतलब एक्स वन आपका नियरली जीरो होगा, तो एक्स वन यहाँ पर मतलब जैसे ये चार्ज है तो इसके पास में यहाँ कहीं देखोगे तो यहाँ पर आपका, अ, यहाँ पर आपका एक्स नियर एक्स वन आपका नियरली जीरो होगा, तो नियरली जीरो होगा तो इलेक्ट्रिक फील्ड आपका इनफाइनाइट की तरह एक्सटेंड करेगा। लेकिन एक्स टू आपका कितना होगा, एक्स टू आपका यहाँ से देख रहे हो आप, अ, एक्स टू ये वाला चार्ज, ये वाला चार्ज है तो यहाँ से ये एक्स टू है, ये वाला एक्स टू, ठीक है, यहाँ देख रहे हो तो ये डिस्टेंस एक्स टू होगी, तो ये कितनी हो जाएगी आपकी टू ए के बराबर। तो ये तो आपका फाइनाइट रहेगा, ये तो आपका फाइनाइट रहेगा, लेकिन ये आपका क्या है वो इनफाइनाइट की तरफ जाएगा, तो माइनस कुछ इस तरह से माइनस, अ, इनफाइनाइट की तरफ आपका इलेक्ट्रिक फील्ड एक्सटेंड करेगा। ओके, सिमिलरली आप देखोगे इस वाले केस के लिए भी, इधर भी देखोगे, मान लो इधर कहीं पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड निकाल रहे हो, मान लो इस वाले पर, अ, जैसे मतलब इस वाले रीजन में इलेक्ट्रिक फील्ड निकाल रहे हो, ठीक है, तो जैसे ये वाला पॉइंट है, मान लो यहाँ इलेक्ट्रिक फील्ड निकाल रहे हो, तो यहाँ पर देखोगे आप, अ, यो ई वन, ई मतलब क्यू वन के लिए, क्यू वन के लिए आपका इलेक्ट्रिक फील्ड कुछ इस तरह से आएगा ऐसे, ये क्या है ई वन वेक्टर। लेकिन क्यू टू के लिए आपका इलेक्ट्रिक फील्ड, जैसे ये वाला क्यू टू है, अब क्यू टू इस वाले पॉइंट के पास में, इस वाले पॉइंट के पास में, तो इलेक्ट्रिक फील्ड आपका ऐसे ही आएगा, लेकिन लंबा वेक्टर होगा ई टू वेक्टर, इस तरह से। तो दोनों इलेक्ट्रिक फील्ड इधर की तरफ, मतलब इस वाले रीजन में, वेट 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 क्या होगा, हाँ दोनों इलेक्ट्रिक फील्ड इस वाले रीजन में आपके किधर आएंगे, पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में, दोनों जुड़ जाएंगे, ऐड हो जाएंगे। अब ई टू वेक्टर जो होगा वो हो जाएगा आपका A Q upon X two square X cap, and ये हो जाएगा ई वन वेक्टर हो जाएगा A Q upon X one square X cap, दोनों ऐड हो जाएँगे तो सीधी सी बात है आपका ग्राफ कैसे बनेगा, दोनों पॉजिटिव है, पॉजिटिव है तो ग्राफ भी आपका कहीं ऊपर पॉजिटिव बनेगा। जब एक्स टेंड्स टू जीरो होगा तो ग्राफ नीचे, इलेक्ट्रिक फील्ड आपका एक्स टेंड्स टू इनफाइनाइट होगा तो इलेक्ट्रिक फील्ड आपका गिरेगा, जीरो की तरफ जाएगा। जब एक्स टेंड्स टू जीरो होगा तो आपका, अ, ग्राफ आपका इनफाइनाइट की तरफ एक्सटेंड करेगा। ओके, तो कुछ इस तरह से ग्राफ आएगा आपका। तो ये क्वेश्चन हो गया है आपका। ओके ओके, तो इसका नेक्स्ट जो पार्ट है वो है plot the variation of electric field on y axis and find the position of the y axis where electric field is maximum. तो वाई एक्सिस पर जो वाई एक्सिस है, इस, इस वाई एक्सिस पर इलेक्ट्रिक फील्ड का, वेरिएशन दिखा, अ, शो करना है, किस तरह से आपका इलेक्ट्रिक फील्ड, अ, का वेरिएशन हो रहा होगा। एंड वो पोजीशन भी फाइंड करनी है, जैसे ये ए, तो ए की वो पोजीशन ए या बी मान लो, तो ये वो पोजीशन बी जहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड मैक्सिमम है, ठीक है, तो वो भी हमें निकालना है। तो करते हैं। तो जैसे ये वाई एक्सिस है, मतलब वाई एक्सिस पे, ये वाई एक्सिस पे कोई पॉइंट, वाई डिस्टेंस अबव ये कोई पॉइंट पी है, ठीक है, तो मुझे इस पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड फाइंड करना है, ठीक है। तो जैसे यहाँ पर देखो ये पॉइंट चाहे तो इस पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड आपका कैसे हो जाएगा, इस तरह से हो जाएगा, ई बोल दे रहा हूँ मैं इसको, magnitude of this electric field is E, and, uh, ये डिस्टेंस कितनी होगी आपकी, ये हो जाएगी ए प्लस वाई का होल स्क्वायर इस तरह से, और इसका स्क्वायर, स्क्वायर रूट, ठीक है, तो ये हो गया। ऐसे ही ये प्लस क्यू चार्ज की वजह से इस पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड कैसे होगा, ई ऐसे होगा, और दोनों इलेक्ट्रिक फील्ड सेम मैग्नीट्यूड के होंगे, ठीक है, डायरेक्शन डिफरेंट होगी लेकिन मैग्नीट्यूड दोनों के सेम होंगे, ठीक है, इस तरह से, क्योंकि ये डिस्टेंस सेम है और चार्ज भी सेम है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला ही होता है आपका A Q upon R square, ठीक है। ओके, तो, तो यहाँ पर आप देखोगे कि, अ, ये इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे जा रहा है, ये ऐसे जा रहा है, अगर ये एंगल थीटा है, ये अगर एंगल थीटा है तो ये भी थीटा हो जाएगा आपका, ठीक है, <clears throat> ये भी थीटा हो जाएगा, एंड ये अगर थीटा है, ये एंगल थीटा है तो ये भी थीटा हो जाएगा, ठीक है, तो ये भी थीटा हो जाएगा भाई, ठीक है। अब देखो हम, अ, इलेक्ट्रिक फील्ड के दो कंपोनेंट निकाल सकते हैं, ये एक्स एक्सिस वाली लाइन है इस तरह से, तो इलेक्ट्रिक फील्ड का एक एक्स डायरेक्शन की तरफ ई कॉस थीटा ऐसे हो जाएगा, ई कॉस थीटा ये हो जाएगा ई कॉस थीटा, ऐसे ही इधर का इसका आ जाएगा E, same E cos theta, E cos theta, ठीक है, ओके। एंड, uh, और दो ऊपर आएँगे, ऊपर की तरफ आएँगे, जैसे ई कॉस थीटा का ई कॉस थीटा से इधर की तरफ, तो ये एक इधर आ जाएगा ई, अ, ई कॉस थीटा का उल्टा हो जाएगा ई साइन थीटा, तो ये जो ये, अ, ये है ये ई साइन थीटा ही है, ठीक है, तो ई साइन थीटा इसकी वजह से इस वाले की तरफ ऊपर की तरफ आएगा ई साइन थीटा, ऐसे ही इस वाले की तरफ ऊपर आएगा ई साइन थीटा, तो दोनों E sine theta E sine theta जुड़ जाएँगे, तो ये हो जाएगा टू ई साइन थीटा, तो ये क्या है टू ई साइन थीटा, ठीक है, ओके। Then इसको उठाओ, टू ई साइन थीटा, ठीक है, ये हो गया। तो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड जो आएगा वाई एक्सिस पर नेट इलेक्ट्रिक फील्ड किधर आ जाएगा, टू ई साइन थीटा, और किधर आ रहा, आ रहा होगा ये वाई डायरेक्शन में, किधर आ रहा होगा पॉजिटिव एक्स वाई डायरेक्शन में, इस तरह से, ठीक है। तो अब करते हैं इसको। तो जैसे आप देखोगे कि E sine theta, E sine theta मतलब टू ई साइन थीटा है ना, तो इलेक्ट्रिक फील्ड निकाल लो पहले। इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगा, ई हो जाएगा आपका ये A Q upon R square, तो आर स्क्वायर कितना है, ये आर ये है, तो आर का स्क्वायर करेंगे तो ये हो जाएगा A square plus Y square, तो ये ए हो गया, ठीक है। तो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड कैसे लिख सकते हैं हमें, E Y E Y vector equal to हो जाएगा टू ई साइन थीटा, और किधर है वाई कैप की डायरेक्शन में, तो electric field net electric field कुछ इस तरह से दिख जाएगा आपको। एंड साइन थीटा की वैल्यू निकाल लोगे, यहाँ से देखोगे इस, इस ट्रायंगल से देखोगे साइन थीटा क्या होगा, साइन थीटा हो जाएगा वाई अपॉन दिस वैल्यू, तो यहाँ से साइन थीटा हो जाएगा Y upon this value, okay. तो साइन थीटा की वैल्यू यहाँ पुट करेंगे तो ई नेट जो आएगा आपका वाई डायरेक्शन में, तो ई नेट जो आएगा वाई डायरेक्शन में कुछ इस तरह से हो जाएगा। यहाँ पर मैंने साइन थीटा की वैल्यू रख दी है, ठीक है, तो कुछ इस तरह से हो गया, ये आ गया आपका वाई डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड, ओके, ठीक है भाई। बोल रहा है कि मैक्सिमम वैल्यू फाइंड करो वाई की, वाई की वो मैक्सिमम वैल्यू जिस पर इलेक्ट्रिक फील्ड मैक्सिमम हो, तो उसके लिए कर, क्या करेंगे, मतलब वाई की वो वैल्यू जिसके लिए इलेक्ट्रिक फील्ड मैक्सिमम हो, तो जब इलेक्ट्रिक फील्ड को मैक्सिमम कर रहे हैं विद रेस्पेक्ट टू वाई, तो ये कर देंगे D Y over D X, मतलब मैक्सिमम एंड मिनिमम के लिए निकालते हैं ना, तो इलेक्ट्रिक फील्ड के निकालेंगे तो ये हो जाएगा D E Y over D Y equal to zero, कि वाई के साथ इलेक्ट्रिक फील्ड वेरिएशन कर रहा है ना, वाई के साथ इलेक्ट्रिक फील्ड वेरी कर रहा है, तो D E Y over D Y करेंगे इक्वल टू जीरो पुट करेंगे, तो यहाँ से वाई की वैल्यू आ जाएगी। तो इसको करेंगे हम D E sorry D E Y D E Y over D Y equal to zero, तो ये वाई के रिस्पेक्ट में इसका डिफ्रेंशिएशन हो जाएगा, इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे विद रेस्पेक्ट टू वाई, तो ये हो जाएगा कुछ इस तरह से आपका। इसको फर्दर सॉल्व करेंगे तो ये कुछ इस तरह से हो जाएगा, और यहाँ से y की वैल्यू निकाल लेंगे तो y आ जाएगा root A square upon two, या y इक्वल टू आ जाएगा plus minus root A by two. तो ये वो वैल्यू आएगी जहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड आपका मैक्सिमम है। अब मुझे इसको प्लॉट करना है, ठीक है, इसको प्लॉट करते हैं, ठीक है। तो अब इलेक्ट्रिक फील्ड का जो फॉर्मूला था वो क्या था भाई आपका, इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला था आपका two A Q Y upon Y square या A square plus Y square की पावर तीन बट्टे दो। तो एक चीज़ बताओ, यहाँ पर आप देखोगे इस वाले फॉर्मूले देखोगे आप, इस वाले फॉर्मूले में देखोगे, इस वाले फॉर्मूले जब y इक्वल टू जीरो होगा इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगा, zero. y equal to zero put कर देंगे तो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगा, जीरो। तो यहाँ पर आपका ग्राफ कट कर रहा होगा, ठीक है, y के साथ ग्राफ बना रहा है ना, तो ई वाई मतलब ई वाई ऐसे है और वाई एक्स ऐसे है, तो इलेक्ट मतलब ग्राफ किस तरह से बनेगा इलेक्ट्रिक फील्ड का वो देखते हैं। तो जब y जीरो था इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होगा, जब y इनफाइनाइट होगा तो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या हो जाएगा, जीरो। कैसे, क्योंकि नीचे वाला ये टर्म है ना, ये इनफाइनाइट की तरफ जब एक्सटेंड करेगा तो y ये नीचे वाला टर्म बहुत इनफाइनाइट हो जाएगा, ठीक है। या इसको और लिख सकता हूँ थोड़ा सा सही से, टू ए क्यू अपॉन नीचे से वाई कॉमन ले लेंगे तो ये हो जाएगा वाई स्क्वायर और ये बचेगा वन प्लस, सॉरी हाँ one plus A square upon Y square की पावर तीन बटे दो, इस तरह से, ठीक है। तो इसको मैं थोड़ा सा और कहीं लिख देता हूँ इस तरह से, ठीक है। अब देखो आप, अब देखो आप, अब यहाँ देखोगे आप कि हाँ, तो y tends to infinite पर इलेक्ट्रिक फील्ड क्या हो जाएगा, जीरो। यहाँ पर y tends to infinite करोगे तो ये जीरो हो जाएगा और ये इनफाइनाइट हो जाएगा, नीचे इनफाइनाइट हो जाएगा, ऊपर टू ए क्यू, तो ये क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो की तरफ जाएगा, ठीक है, ठीक है, इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होगा। तो मतलब जो ग्राफ बनाएंगे हम उसमें इनफाइनाइट की तरफ माइनस इनफाइनाइट हो या प्लस इनफाइनाइट हो, मतलब ये प्लस इनफाइनाइट हो या माइनस इनफाइनाइट हो, तो इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होने वाला है। तो ग्राफ, जो ग्राफ बनाएंगे वो जीरो की तरफ इस तरह से बनेगा, ठीक है, बनेगा भाई। दूसरा देखो कि हम्म, दूसरा देखोगे कि आप जब, अ, y equal to A by two रखोगे, plus A by two, y equal to plus A by two, यहाँ पर देखोगे y equal to plus A by two रखोगे तो प्लस ए बाई टू रखोगे तो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या था, मैक्सिमम था, तो यहाँ पर मैक्सिमम वैल्यू भी कुछ इसकी होगी, ठीक है। तो मतलब जीरो से चलाता और जीरो पर ही जाएगा, ये मिलेगा, मतलब x equal to y equal to zero पर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो था, ठीक है। Y equal to infinite plus infinite पर भी इलेक्ट्रिक फील्ड क्या था, जीरो, तो ये मतलब जीरो से चलेगा और जीरो पे जाके मिल जाएगा, लेकिन कहीं बीच में मैक्सिमम भी हो रहा होगा, मैक्सिमम क्या होगा, ए बाई रूट टू, तो ये कुछ इस तरह से इसका ग्राफ आएगा। ऐसे ही ने-, नेगेटिव डायरेक्शन में ग्राफ किस तरह से आएगा, ऐसे, ठीक है, ओके। नेगेटिव का मतलब है इधर, तो जैसे ऊपर देखा था, यहाँ पर देखा था, यहाँ पर तो पॉजिटिव वाई डायरेक्शन में था आपका इलेक्ट्रिक फील्ड, और जैसे ही नेगेटिव वाई डायरेक्शन में देखोगे तो यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड कैसे आएगा, यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड आएगा ऐसे माइनस वाई डायरेक्शन में, ठीक है। तो नीचे की तरफ आएगा इलेक्ट्रिक फील्ड, नीचे की तरफ आएगा, अ, two, two E sine theta minus Y cap, इस तरह से, ठीक है। तो जो ग्राफ था, ग्राफ होगा आपका माइनस, मतलब इधर क्या, क्या था आपका इलेक्ट्रिक फील्ड, इधर था आपका इलेक्ट्रिक फील्ड, इधर था आपका, डायरेक्शन के फॉर्म में लिख रहा हूँ, तो ये था आपका, अ, two A Q Y upon A square plus Y square की पावर तीन बटे दो एंड माइनस वाई कैप, और इधर लिखूंगा मैं ये वेक्टर फॉर्म में लिखूंगा तो प्लस वाई कैप, इस तरह से, ठीक है, सही मारा है। तो अब जिधर इधर की तरफ देखो, इधर की तरफ पॉजिटिव है, ये प्लस वाई डायरेक्शन है, तो इस, इसलिए ग्राफ ऊपर की तरफ आएगा, इस तरह से ग्राफ ऊपर की तरफ बनेगा, ठीक है। ऐसे ही इधर की तरफ देखोगे नेगेटिव डायरेक्शन, तो ग्राफ जो ई मैक्सिमम होगा नीचे की तरफ बनेगा, तो ग्राफ इधर बनेगा, नीचे वाले पार्ट में बनेगा, ठीक है। तो कुछ इस तरह से आएगा, इधर ऐसे वेरी करेगा, इधर ऐसे वेरी करेगा। तो ये क्वेश्चन आपका हो गया कंप्लीटली। ओके गाइज,
क्वेश्चन है, two negative charge of unit magnitude are fixed at a certain distance apart and positive Q is placed, uh, along the straight line joining them, joining both the charges. At what position the value of key Q will be the charge Q be in equilibrium?
तो क्यू को मतलब दो नेगेटिव चार्ज हैं fixed at certain distance apart, तो एक नेगेटिव चार्ज है दो, माइनस क्यू और ये प्लस क्यू, ठीक है, फिक्स्ड है ये, क्या है ये, फिक्स्ड है, ठीक है। और ये बोल रहा है कि and positive charge Q is placed along the straight line joining both the charges, ठीक है। तो कहीं यहाँ कहीं, आ, कहीं स्ट्रेट लाइन पर वो कोई चार्ज पार्टिकल रखना है न्यू, ठीक है, जैसे अरे यार क्या हुआ है, हम्म, ओके, तो यहाँ पर कोई चार्ज रखा है मान लो, आ, ये वाला, ठीक है। अब कोई दूसरा चार्ज लेके आए पॉजिटिव चार्ज प्लस क्यू, अब उसको रखना है इस कहीं पर भी रखना है, इधर कहीं पर भी रखना है, ठीक है। At what position the value of Q will, Q will be the charge Q in equilibrium. मान लो चार्ज को यहाँ पर रख दिया मैंने कहीं, मान लो यहाँ रख दिया, यहाँ रख दिया क्यू चार्ज को, तो ये प्लस है तो ये इधर की तरफ फोर्स लगाएगा इस पर, और ये वाला इधर लगाएगा। मान लो इस ये ई वन है, मान लो ये, अ, वन चार्ज है, ये टू चार्ज है, तो ई वन किधर लगेगा इस पर, इधर, अ, अट्रैक्टिव होगा तो इधर लगेगा, और ये टू होगा तो वो भी इधर लगाएगा, अपनी तरफ खींचेगा, ठीक है। सॉरी ये नेगेटिव चार्ज है, ठीक है, तो ये इधर खींचेगा, तो ये स्टेबल हो सकता है, बीच में कहीं स्टेबल हो सकता है, ठीक है। At what position the value of की Q will be the charge Q in will Q, ठीक है। तो पोजीशन क्यू की क्या रहेगी जहाँ पर, अ, चार्ज जो है वो इक्विलिब्रियम में रहे, ठीक है। अब एक और है कि मान लो यहाँ पर मैंने इसको रख दिया, मान लो यहाँ पर रख दिया, ठीक है, यहाँ पर रखूँगा, यहाँ पर अगर क्यू को रखूँगा मैं मान लो, तो माइनस क्यू की वजह से फोर्स ज़्यादा लगेगा इधर, ठीक है, खींच रहा होगा ना, अट्रैक्टिव, और इस वाले माइनस क्यू की वजह से भी फोर्स लगेगा लेकिन वो कम लगेगा। मान लो ये एफ वन और ये एफ टू, सॉरी, ये एफ वन है, एफ वन कम होगा, एफ टू ज़्यादा होगा, ठीक है। तो इधर फोर्स ज़्यादा लग रहा होगा, मतलब एफ टू ज़्यादा लग रहा होगा, तो फोर्स, नेट फोर्स इधर की तरफ आएगा। तो ये स्टेबल कहाँ रहेगा, इक्विलिब्रियम में कहाँ रहेगा, इधर, इधर इक्विलिब्रियम रहेगा नहीं, इधर की तरफ ही आ जाएगा। अब मान लो इधर की तरफ रखेंगे, इधर की तरफ रखेंगे मान लो, तो इधर भी ये वन की वजह से फोर्स ज़्यादा लगेगा, अट्रैक्टिव होगा, प्लस क्यू इधर रख दिया तो अट्रैक्टिव होगा, तो वन की वजह से एफ वन इधर ज़्यादा लगेगा और एफ टू, ये क्यू टू की वजह से एफ टू थोड़ा कम लगेगा, लेकिन नेट फोर्स किधर आएगा, इधर, इधर किधर आ रहा था, इधर। लेकिन यहाँ पर अब देखोगे यहाँ पर स्टेबल नहीं है, यहाँ पर स्टेबल नहीं है। इस तरह के मैंने क्वेश्चन ऑलरेडी करा दिए हैं, ठीक है। तो स्टेबल उस पोजीशन पर होता है जहाँ पर नेट इलेक्ट्रिक फील्ड किस क्या हो, जीरो हो, ठीक है, वहाँ पर नेट फोर्स जीरो आएगा, ठीक है। तो इन दोनों चार्जेस की वजह से क्यू वन और क्यू टू, मतलब ये वन एंड टू चार्जेस की वजह से जो नेट फील्ड होगा जहाँ पर जीरो होगा, वहीं पर आपका इलेक्ट्रिक, वहीं पर आपका फोर्स जीरो होगा किसी दूसरे चार्ज पर, ठीक है, ठीक है। मतलब ये चार्ज इन दोनों का फील्ड फील ना कर पाए, अगर फील करेगा तो फोर्स लगेगा, ठीक है। फील नहीं करने के लिए क्या करेंगे कि अ, ऐसी पोजीशन पर रखो जहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड इन दोनों का नेट इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो हो जाए, ठीक है। तो वो एक मिडल वाली पोजीशन होगी, कहाँ होगी, कहीं मिडल वाली पोजीशन होगी, यानी कि ये वाली डिस्टेंस मान लो एक्स है और ये वाली डिस्टेंस भी एक्स है, तो यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है। जैसे माइनस क्यू की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड इधर आएगा ई, ठीक है, माइनस क्यू है तो इस पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड, पी पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड इधर आएगा, और ये माइनस क्यू है तो इस पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड इधर की तरफ होगा, ठीक है, ई, और दोनों एक दूसरे से कैंसिल आउट हो जाएंगे तो ई पी कितना हो जाएगा, जीरो, ऐसे समझ सकते हो, ठीक है। तो मिडिल वाली पोजीशन है जहाँ पर इक्विलिब्रियम में होंगे, ठीक है, सिंपल है, इसमें कुछ है ही नहीं करने को। तो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं इसके बाद। क्वेश्चन बोल रहा है two point charges plus five into ten power minus nineteen coulomb and plus twenty into ten power minus nineteen coulomb are separated by distance of two metre, ठीक है, and, uh, find the, find the point on the line joining them at which electric field intensity is zero. तो दो चार्ज है, मान लो क्यू वन एक क्यू टू, ठीक है, और एक प्लस चार्ज ये है, दोनों ही प्लस चार्ज है, ठीक है, दोनों ही प्लस चार्ज, ठीक है, दोनों प्लस चार्ज है। तो इन दोनों के बीच कहीं एक पॉइंट होगा जहां पर electric field, find the point on the line joining them, ठीक है। तो ये लाइन है, इन दोनों के बीच कहीं पॉइंट होगा, मान लो हाँ, यहाँ पर पी पॉइंट है जिस पर इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी क्या है, जीरो है, तो ई पी क्या है, जीरो है। तो देखो प्लस क्यू चार्ज है, तो प्लस क्यू चार्ज की वजह से एक इलेक्ट्रिक फील्ड जो आएगा वो किधर आएगा, ई वन इधर आएगा,
और प्लस क्यू टू चार्ज की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड किधर आएगा, ई टू इधर आएगा। अब दोनों, दोनों वेक्टर देखो एक दूसरे के बिल्कुल बराबर हैं, मतलब बराबर ही हैं तो तभी तो इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो आएगा, ऐसे समझ सकते हो। अब देखो ई वन ई टू निकाल लेते हैं पहले, तो ई वन आएगा, मान लो ये पोजीशन, ये डिस्टेंस एक्स है क्यू वन से, और दोनों के बीच की दूरी टू मी टू टू थी, तो ये टू माइनस एक्स हो जाएगा, ठीक है। तो ई वन हो जाएगा आपका A Q one upon X square and E two हो जाएगा आपका A Q two upon two minus X का होल स्क्वायर। अब ई पी जीरो हुआ तो E one equal to E two होना चाहिए, E one equal to E two होना चाहिए, ठीक है। तो ये हो जाएगा A Q upon X square equal to A Q two upon two minus X का होल स्क्वायर। तो ए क्यू वन है ये, ठीक है। क्यू वन की वैल्यू रख दो, ए से ए कैंसिल हो जाएगा तो क्यू वन आएगा five into ten to power minus nineteen upon X square equal to ये हो जाएगा twenty minus ten to power minus nineteen upon two minus X का होल स्क्वायर। तो वन अपॉन एक्स इधर से ये चार बचेगा, इधर चार upon two minus X square है, ये वन अपॉन एक्स स्क्वायर है, रूट हटा देंगे तो one upon X equal to two upon two minus X हो जाएगा। मल्टीप्लाई करेंगे इधर उधर तो two minus X equal to two X, तो, अ, three X equal to two, तो X equal to two by three. तो ये क्यू वन से X equal to two by three जो, अ, जैसे टोटल टू है, टोटल टू मीटर है, तो टू बाई थ्री कहीं यहाँ कहीं आएगी, तो ये वाला वो पॉइंट होगा, मतलब क्यू वन से वो वाला पॉइंट होगा जहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होगा। इधर से देखे हुए तो two minus two by three करेंगे तो वो कुछ two minus two by three करेंगे तो सिक्स फोर बाई थ्री आएगा आई थिंक, तीन दूनी छः, फोर बाई थ्री। तो ये टू बाई थ्री डिस्टेंस पर इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगा, जीरो होगा, और इधर फोर बाई थ्री होगा, मतलब क्यू टू से फोर बाई थ्री और क्यू, क्यू वन से टू बाई थ्री, ठीक है, हो गया इजी। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। The position of the position of two point charges Q1 and Q2 are R1 and R2 respectively. Find the position at of the point where the net electric field is zero due to the charges. ठीक है भाई, तो सिंपल जैसे ई वन, अ, जैसे, जैसे हमने निकाला था ना, जैसे अभी किया था हमने कुछ देर पहले, ये पोजीशन, अ, कोई चार्ज है मान लो ये वाला क्यू वन, इसकी पोजीशन आर वन वेक्टर है, और दूसरा चार्ज है मान लो क्यू टू, इसकी पोजीशन are to vector है, ठीक है। तो हमने किसी पॉइंट पी, मान लो किसी पॉइंट पी पर हमने इलेक्ट्रिक फील्ड निकाला था, अभी कुछ देर पहले निकाला था ई पी वेक्टर, ठीक है। तो ये क्या होगा, ई पी वेक्टर क्या था हमारा, ई पी वेक्टर था summation K equal to one, K equal to N, N मतलब टोटल नंबर ऑफ चार्जेस, और यहाँ था A, a, Q K upon R P, R P vector minus R K vector
का क्यू और R P vector minus R K vector का के वेक्टर, ठीक है। इस तरह से ये था फॉर्मूला। यहाँ पर दो चार्जेस है क्यू वन क्यू टू, तो हम्म, तो ई पी जरा क्या है, ई पी नेट, अभी अभी ई पी निकाल लेते चलो। ई पी वेक्टर हो जाएगा आपका A Q one upon R P, ये आर पी वेक्टर पी की position, position vector with respect to origin, ठीक है। तो R P vector minus R one vector का मॉड्यूलस का क्यू और into R P vector minus R one vector plus इधर हो जाएगा A Q two upon R P vector minus R two vector का मॉड्यूलस का Q into R P vector minus R two vector, ठीक है। अब बोल रहा है कि ये क्या है, जीरो है, ई पी क्या है, जीरो है, ई पी क्या है, जीरो है, बोल रहा है ना। Find the point where total electric field is zero, ठीक है। अब ए से ए कैंसिल हो जाएगा, मतलब ए से ए मतलब ए जीरो की तरफ चला जाएगा, तो ये तो बचेगा Q one R P vector minus R one vector upon R P vector minus R one vector का Q plus Q two R P vector minus R one vector का vector upon R P vector minus R, sorry ये टू है, का क्यू इक्वल टू जीरो। ओके, तो अभी आप देखोगे कि देखो दो पॉइंट चार्जेस का इलेक्ट्रिक फील्ड किसी पॉइंट पर जीरो है, जैसे क्यू वन का इलेक्ट्रिक फील्ड और क्यू टू का, दोनों का इलेक्ट्रिक फील्ड एक पॉइंट पर जीरो है, ठीक है। इसका मतलब है कि दोनों का इलेक्ट्रिक फील्ड इस तरह से होगा, मान लो दोनों एक उस पॉइंट पर पी पॉइंट पर ई वन इस तरह से होगा, ई वन और ई टू इस तरह से होगा, तभी तो किसी पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होगा। इसका मतलब ये दोनों की डायरेक्शन डिफरेंट होंगी, direction opposite opposite to each other होगी, लेकिन मैग्नीट्यूड दोनों का सेम होगा, ठीक है। तो मैग्नीट्यूड क्या है, E one vector equal to क्या है, ई टू वेक्टर क्या है, मैग्नीट्यूड सेम है। तो अगर यहाँ से देखोगे तो ये हो जाएगा A Q one upon R P vector minus R one vector का स्क्वायर, मैग्नीट्यूड हो गया ना ये, plus sorry equal to A Q two upon R P vector minus R two vector के मॉड्यूलस का होल स्क्वायर। ओके, अब देखना यहाँ से आप देख सकते हो कि R R P vector minus R one vector के मॉड्यूलस का whole square upon R P vector minus R two vector के मॉड्यूलस का होल स्क्वायर, ये आ जाएगा आपका Q one upon Q two, ठीक है। अगर यहाँ से और देखें तो ये R one vector minus R P vector minus R one vector के modulus upon R P vector minus R two vector का मॉडुलस, यह आ जाएगा आपको Q one upon Q two की power one by two square root, ठीक है। अब अगर हम इस वाली इक्वेशन को देखें आप तो ये होती है, ये हो जाएगी आपकी R sorry Q one R P vector minus R one vector plus Q two R P vector minus R two vector into, ये इधर पहुंच गया ना, तो इधर पहुंचाएंगे तो इसको ये हो जाएगा R P vector minus R one vector का मॉड्यूलस का cube upon R P vector minus R two vector के मॉड्यूलस का क्यूब इक्वल टू जीरो, ठीक है। तो ये एक इक्वेशन ए है और ये एक इक्वेशन बी है, तो ए बी यूज करेंगे तो यहाँ से ये वाली वैल्यू यहाँ पर पुट कर देंगे तो ये हो जाएगा आपका Q one R P vector minus R one vector plus Q two R P vector minus R two vector into Q one upon Q two की पावर थ्री बाई टू बराबर जीरो। हमें पी निकालना है, पोजीशन ऑफ पॉइंट पी निकालना है, ठीक है। तो वो कैसे निकालेंगे, हम्म, तो अभी क्या करते हैं, क्यू टू का भी मल्टी डिवाइड कर देते हो तो R P vector minus R one vector plus Q two का भी डिवाइड हो जाएगा तो R P vector minus R two vector into, तो ये हो जाएगा Q two upon Q one into Q one की power three by two Q two की power three by two equal to zero. हम्म, अब यहाँ पर देख सकते हो तो R P vector minus R one vector plus R P vector minus R two vector into, ये अब कैंसिल आउट हो जाएंगे एक दूसरे से, तो ये, ये हो जाएगा क्यू ऊपर बचेगा root Q one upon root Q two equal to zero. अब इन दोनों का सबका मल्टीप्लाई कर दो तो आर पी, आर पी इधर आएगा रूट क्यू टू, ये रूट क्यू टू एंड ये आर पी वन इंटू ये, तो ये प्लस रूट क्यू वन, और इधर माइनस माइनस दोनों जुड़ जाएंगे तो minus root minus R one sorry minus R one root Q two और minus R two root Q one equal to zero, ठीक है। अब ये सब वेक्टर में है, वेक्टर में भी, ठीक है। तो इसको उधर ले जाते हैं और इसका डिवाइड कर देते हैं तो आर पी वेक्टर हो जाएगा आपका R one root Q two plus R two vector root Q one vector upon root Q two या root Q one plus root Q two. तो दिस इज द वेक्टर। तो यहाँ पर इस वेक्टर पर, अ, जो पोजीशन होगी इस वेक्टर की, वहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड क्या आएगा आपका, जीरो आएगा, ठीक है। तो आर पी वेक्टर इस तरह से निकाल लेते हैं। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था, ठीक है। एक इस, एक तो इसमें ये वाला फॉर्मूला यूज हो गया, ये वाला फॉर्मूला यूज हो गया, लेकिन ट्रिक आपकी यहाँ पर थी। ट्रिक कहाँ थी, यहाँ पर थी। This is the trick you should remember. Next question है, point charges Q and minus Q are located at the vertices of a square with diagonals 2L as shown in figure. तो इस तरह से यहाँ पर plus Q plus Q minus Q minus Q, इस तरह से डिस्ट्रीब्यूशन है चार्ज का, ठीक है। Evaluate the magnitude of the electric field strength at a point located symmetrically with respect to vertices of the square at a distance x from the center. तो सेंटर से ऐसी वाली डिस्टेंस पर, अ, अ, इलेक्ट्रिक फील्ड फाइंड करना है एक्स डिस्टेंस पर, जो कि सबसे ये सारे चार्जेस से सिमेट्रिकली, अ, सिमेट्रिकली हो, ठीक है। तो वो कहाँ होगा, जो ये वाली मतलब जेड एक्सिस वाली जो डायरेक्शन होगी, जेड एक्सिस पर, जेड एक्सिस पर जो वैल्यू होगी वो उस वैल्यू पर, अ, इलेक्ट्रिक फील्ड सिमेट्रिकली, अ, सारे चार्ज सिमेट्रिकली, अ, होंगे उस, उस पॉइंट से, ठीक है। तो पूछा है कि इस, इस जो ओरिजिन है, मान लो ये ओ है, ओरिजिन ओ है, तो ओ से ऊपर या नीचे, अ, कहीं पर एक्स, एक्स डिस्टेंस पर क्या पूछा है, इलेक्ट्रिक फील्ड पूछा है, ठीक है। तो मान लो ये यहाँ पर है, कहीं पर ऊपर की तरफ है, मान लो पी पॉइंट, ठीक है, पी पॉइंट ऊपर की तरफ है। तो आप एक चीज़ देखो कि एक, एक तो यहाँ पर दो चार्जेस के कुछ, मतलब मैं बना देता हूँ पहले, आ, इधर देखिए, जैसे कि मान लो ये ए ओ और सी वाली लाइन है, ठीक है, ये क्या है, ए ओ सी वाली लाइन, ओके। और पी पॉइंट कहाँ है, यहाँ पर है मान लो, ठीक है, यहाँ पर है, और डिस्टेंस कितनी है ये, एक्स, ठीक है, कितनी है डिस्टेंस, एक्स, और ये वाली डिस्टेंस कितनी है ये, डायगोनल टू, अ, टू एल है, तो ये होगी डिस्टेंस एल, ये एल, ठीक है, ओके। तो अगर आप इस चीज़ को देखें और सेम एक, एक और, अ, वो बनेगा, अ, क्या बोलते हैं, सिस्टम बनेगा जिसमें B D B O D P B, ठीक है, इस तरह से होगा, ठीक है। तो पहले इसका ही देख लेते हैं पहले, ठीक है। तो अभी एक चीज़ देखिए, ए की वजह से पी पर इलेक्ट्रिक फील्ड, ए की वजह से पी पर इलेक्ट्रिक फील्ड किधर होगा, इधर, किधर होगा, इधर, ठीक है, ई वेक्टर, ठीक है। अब सी की वजह से जैसे यहाँ पर ये प्लस चार्ज, ए वाला प्लस चार्ज है, ठीक है, तो इधर दूर होगा, ठीक है। सी पर क्या है, नेगेटिव चार्ज है, सी पर क्या है, नेगेटिव चार्ज। तो नेगेटिव चार्ज की वजह से पी पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड किधर होगा, सी की तरफ, तो किधर होगा, सी की तरफ, ठीक है, बना देते हैं, ये रहा, ठीक है। अब एक चीज़ बताओ कि दोनों इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू क्या होगी, सेम होगी या नहीं? क्यों? क्योंकि देखो ये पी पॉइंट से इस वाले क्यू की डिस्टेंस जो मैग्नीट्यूड होगा वो सेम होगा, ठीक है। इस पी पॉइंट से क्यू वाले की डिस्टेंस सेम होगी, वो पी से ए वाली डिस्टेंस, ठीक है। तो पहले डिस्टेंस निकाल लेते हैं, डिस्टेंस कितनी होगी, ये ये वाली डिस्टेंस होगी L square plus X square, ठीक है, और ये वाली डिस्टेंस कितनी होगी, L square plus X square, okay, ठीक है। अब एक चीज़ देखो, अगर मान लो ये एंगल थीटा है तो ये एंगल कितना होगा भाई, थीटा, ठीक है, और ये एंगल कितना हो जाएगा फिर, टू थीटा हो जाएगा वैसे, ठीक है। लेकिन चलो मैं इसको और सही से करता हूँ। तो दो वेक्टर ये वाले हैं जो, ये ई वेक्टर है, ठीक है, और ये हॉरिजॉन्टल एक्स है, ये वाली एक्स है, ठीक है, और ये क्या है, ये भी ई वेक्टर है। तो एक चीज़ बताओ, अगर ये वाली हॉरिजॉन्टल लाइन है, ये वाली हॉरिजॉन्टल लाइन वो जो ए सी की तरफ हो, मतलब ए और सी की पैरेलल है ये, ठीक है, ये वाली लाइन हॉरिजॉन्टल, ठीक है। तो ये एंगल कितना होगा भाई, ये एंगल होगा थीटा, ये वाला क्या होगा, थीटा, ठीक है, जितना ये जो ये एंगल है सेम ये एंगल होगा थीटा, और ये भी थीटा होगा, ठीक है। ऐसे ये थीटा है तो ये वाली भी थीटा होगा, ठीक है, ओके। तो दोनों एंगल थीटा है। तो एक चीज़ देखो, ई का इधर की तरफ इस वाले ई का एक कंपोनेंट आ जाएगा, वो कितना हो जाएगा, ई कॉस थीटा, ठीक है। इस वाले ई का भी इधर की तरफ कंपोनेंट आ जाएगा और वो दोनों जुड़ जाएंगे, E cos theta E cos theta, ठीक है। लेकिन एक जो कंपोनेंट इस वाले ई का वो ऐसे आएगा, कैसे आएगा, इस तरह से, perpendicular to the E cos theta, ये क्या होगा, ई साइन थीटा होगा, ठीक है, मतलब ई कॉस थीटा के परपेंडिकुलर होगा। सेम इस वाले का जो आएगा, एक इधर आया तो एक इधर आएगा, इधर की तरफ, ठीक है, ये रहा, ये क्या है, ई साइन थीटा, तो जो आपका ए और सी वाले पॉइंट चार्ज थे उनका जो electric field at point P होगा वो ये वाले दो तो कट जाएंगे, देखो ये वाले दो तो कट जाएंगे वर्टिकल वाले, यानी कि जो जेड एक्सिस में जो इलेक्ट्रिक फील्ड था एक ऊपर होगा एक नीचे होगा इलेक्ट्रिक फील्ड, दोनों एक दूसरे से कट जाएंगे। तो सिर्फ किधर बचेगा, एक इलेक्ट्रिक फील्ड बचेगा, वो टू ई कॉस थीटा होगा। और ये किस डायरेक्ट, किस डायरेक्शन में होगा, ये होगा ए से सी की तरफ, ए से सी के पैरेलल होगा, ठीक है। ऊपर पी पॉइंट पे ए से सी के पैरेलल इधर की तरफ होगा, तो इधर होगा ई नेट, ठीक है, ई नेट, ओके, ठीक है भाई। तो ई का वैल्यू क्या होगा पहले ये निकाल लेते हैं एक बार। ई नेट नहीं बोलते इसको, बोल देते हैं मैं ए सी के वजह से, क्या है ई ए सी, ए सी मतलब ए सी चार्ज, मतलब ए और ए सी जो ए पर और सी पर जो चार्ज रखे हैं उनकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड है ए सी, ठीक है। तो ए सी क्या हो जाएगा आपका, ए सी हो जाएगा, ई ए सी हो जाएगा टू ई कॉस थीटा। अब पहली बात तो पहले ई निकाल लो, तो ई कितना आ गया, जैसे यहाँ से ए पॉइंट से प्लस क्यू चार्ज से ए पी पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड ई निकालना है, तो वो क्या हो जाएगा, E equal to A Q upon R square. R कितना है, L square plus S X square का रूट, तो ये हो जाएगा L square plus X square, ठीक है, ओके। और कॉस थीटा कितना होगा भाई, कॉस थीटा होगा एल अपॉन दिस, तो L upon square root upon of L square plus S X square. तो ये हो जाएगा आपका two A Q L upon square root of L square plus X square, sorry ये आ, ये और ये भी होगा, तो दोनों मिलके कितने हो जाएंगे थ्री बाई टू। तो ई ए सी आ गया पी पॉइंट पे, ठीक है। अब निकालते हैं, तो ई ए सी किधर होगा, पी पॉइंट पे, जैसे पी पॉइंट ऊपर है तो ये किधर होगा, इधर होगा, ठीक है, इधर की तरफ, इधर ही होगा ना, ए सी सी की तरफ है ना, ए से सी परपेंडिकुलर सॉरी पैरेलल, ठीक है। तो ये क्या होगा, ई ए सी, ये ओपन ही है, ये पी पॉइंट पर है, ठीक है, ऊपर की तरफ जो पॉइंट होगा ना उस पर है, किस पर है ये, पी पॉइंट पर है, ठीक है। हम्म अब ऐसे ही बी डी वाले सिस्टम का निकाल लेते हैं, तो बी डी वाला सिस्टम इधर इधर बनाते हैं, जैसे ये है आ, ये है बी, ये है डी, और बी डी वाले सिस्टम ये बीच में क्या है ओ, और ऊपर क्या रहेगा पी, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे यहाँ पर बी पर क्या चार्ज है माइनस क्यू, और डी पर क्या चार्ज है प्लस क्यू। तो यहाँ पर भी अगर देखोगे तो माइनस क्यू चार्ज की वजह से इस पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड किधर आएगा, इधर आएगा, ठीक है, इधर की तरफ आएगा।
इधर, ठीक है, ओके, ये ई, और इस वाले चार्ज की वजह से, इस पॉजिटिव चार्ज की वजह से पी पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड किधर जाएगा, अबे, ठीक है, तो ये इधर रहेगा ई, ठीक है। अब दोनों मिला के सेम जो निकाला था वही हो जाएगा, इधर की तरफ किधर आएगा बी, इलेक्ट्रिक फील्ड जो आएगा ई बी डी, ठीक है, और ई बी डी की वैल्यू सेम आएगी जो अभी निकाली थी हमने, तो ये आ जाएगी two A Q L upon L square plus X square की पावर थ्री बाई टू, ठीक है, जो सेम थी वही आ जाएगी, ठीक है। अब एक चीज़ देखो तो यहाँ पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड किधर होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड होगा डी से बी की तरफ, डी से बी की तरफ, डी से बी की तरफ जो वेक्टर है ना, या डी से बी की तरफ जो डायरेक्शन होगी उधर की तरफ होगा, तो इसका जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा वो कुछ इस तरह से होगा, ठीक है, ई बी डी, ठीक है। अब एक चीज़ देखोगे कि ऊपर की डायरेक्शन में पी पॉइंट पर जो दोनों जो इलेक्ट्रिक फील्ड है ना, ये दोनों इलेक्ट्रिक फील्ड एक दूसरे के परपेंडिकुलर होंगे। क्या होंगे, एक दूसरे के परपेंडिकुलर, दोनों के बीच एंगल कितना होगा 90। तो अगर दो वेक्टर एक दूसरे से 90 डिग्री एंगल पर है, जैसे ये बी डी हो गया और इधर क्या है ई ए सी, ई ए सी और ये क्या है ई बी डी, और दोनों की वैल्यू सेम है, जैसे ये वाली दोनों की वैल्यू सेम है, तो दोनों का रिजल्टेंट जो आएगा वो किधर आएगा, इधर की तरफ आएगा, बिल्कुल दोनों के मिडिल में। और रिजल्टेंट क्या आएगा वो आ, जैसे आपने पढ़ा ना, ई नेट आएगा, E one square plus E two square इस तरह से, ठीक है। तो ये हो जाएगा ई स्क्वायर, यानी कि इसको मान लो मैं आ, दोनों इक्वल है ना, मतलब E A C equal to E B D है, ठीक है। और मान लो दोनों को मैंने मान लिया ई प्राइम मान लिया, ठीक है। तो E prime square plus E prime square plus two E prime into E prime, तो ई प्राइम प्राइम ऊपर आएगा, sorry, E prime square plus E prime square plus two E prime into E prime, तो ई प्राइम स्क्वायर हो जाएगा into cos ninety, cos theta होता है ना, तो कॉस नाइन्टी। तो ये कुछ इस तरह से आएगा, E net net equal to root two E prime, और ई प्राइम की वैल्यू क्या है, two A Q L upon L square plus X square की पावर तीन बटे दो। ओके, हो गया। अब एक चीज़ बताओ, इसकी डायरेक्शन किधर होगी, इसकी डायरेक्शन होगी इधर की तरफ, यहाँ पर बना देता हूँ इधर, ठीक है, ठीक है। अगर, अगर कोई वेक्टर इस तरह से, मतलब कोई अगर लाइन इस तरह से है, जैसे ये, ये इस तरह से, ठीक है, ये लाइन है, मान लो एच के है, तो अगर आप इसको देखोगे सही से, एच ओ के वाली लाइन को देखोगे तो कुछ इस तरह से होगी, एच ओ के, और पी पॉइंट ऊपर होगा, ठीक है, पी पॉइंट ऊपर होगा, तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड होगा ना, वो इलेक्ट्रिक फील्ड इस तरह से होगा दोनों के पैरेलल, मतलब एच ओ के लाइन के पैरेलल होगा ई नेट, ठीक है, ओके। तो कुछ इस तरह से होगा, मतलब ये जो सिस्टम है एक्स जी एक्सिस में, अ, जी पॉइंट पर, मतलब जेड एक्सिस डायरेक्ट, मतलब जेड, अ, जो एक्सिस है वहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड जो इस तरह से होगा, किधर होगा, ऐसे होगा, जैसे ये पेन है ना, तो जो ये ब्लैक बोर्ड है मान लो, तो इस तरह से, और जेड एक्सिस में, अ, सॉरी एक्स डिस्टेंस पर जेड एक्सिस में यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड कुछ इस तरह से होगा, प्लेन में ही होगा, प्लेन की, अ, प्लेन के पैरेलल होगा, ठीक है, इस तरह से, ओके, इस तरह से, ठीक है, ठीक है। तो ये आपका क्वेश्चन हो गया, ये रहा क्वेश्चन आपका, ये हो चुका है, ठीक है। Two point charges Q A and Q B are positioned at points A and B, ये रहा क्यू ए यहाँ पर है, Q A and Q B, ठीक है। The field strength to the right of the charges Q B on the line that passes through two charges varies according to a law that is represented systematically in the figure accompanying the problem without employing definite, uh, scale, uh, without employing a definite scale. तो ये कुछ इस तरह से ग्राफ दे रखा है और कोई डेफिनेट स्केल नहीं है, कुछ अलग टाइप का भी ग्राफ, ग्राफ, अ, ग्राफ हो सकता है, लेकिन ये है कि यहाँ पर, अ, सी पॉइंट पर ये जीरो हो रहा है, इसका इलेक्ट्रिक फील्ड टोटल दोनों चार्जेस का इलेक्ट्रिक फील्ड सी पर जीरो हो रहा है, और ये कोई पॉइंट है जहाँ पर मैक्सिमम हो रहा है, ये कोई पॉइंट है जहाँ पर क्या हो रहा है, मैक्सिमम हो रहा है, मान लो पी पॉइंट है, पी पॉइंट पर क्या हो रहा है, मैक्सिमम। तो electric field on this line है, ये electric field on this line X axis पर, ठीक है। तो ये बोल रहा है कि on the line that passes through two charges varies, ठीक है। तो इस एक, इस लाइन पर इलेक्ट्रिक फील्ड, मतलब यहाँ इलेक्ट्रिक फील्ड, यहाँ, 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 यहाँ इलेक्ट्रिक फील्ड कुछ भी होगा तो उसका ग्राफ कुछ इस तरह से, ठीक है। और बी से इधर की तरफ वाला ग्राफ है, ये बी से इधर की तरफ वाला है, तो जो बी पॉइंट जो कहाँ जहाँ पर बी पॉइंट है उससे इधर डायरेक्शन में ग्राफ है कुछ इस तरह से, ठीक है। तो ये the field strength is assumed to be positive if its direction coincide with the positive direction of X. तो ठीक है, तो पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में, अ, फील्ड स्ट्रेंथ को क्या लिया है, पॉजिटिव लिया है, ठीक है। The distance between charges is L equal to one twenty one centimetre. तो ये बोला था साइन ऑफ चार्जेस क्या होंगे, the ratio of the absolute values of charges Q A and Q B. तो Q A and Q B का मैग्नीट्यूड निकालना है, यहाँ पर क्या है, Q A and Q B का मैग्नीट्यूड निकालना है, मतलब रेशियो का magnitude. The coordinate X of the point where the field strength is maximum. तो ये वाला पॉइंट।
ठीक है, ये वाला पॉइंट जहाँ पर, अ, यहाँ पर ये फील्ड स्ट्रेंथ मैक्सिमम है, यही तो है मैक्सिमम वाला पॉइंट। तो ये वाला पॉइंट पी पॉइंट की डिस्टेंस क्या होगी जहाँ पर, अ, फील्ड स्ट्रेंथ क्या है, मैक्सिमम है, ठीक है। तो करते हैं इसको। तो एक चीज़ देखो, जैसे ये ए पॉइंट है, ये बी पॉइंट है, ये ए पॉइंट है, ये बी पॉइंट है, ठीक है। तो बी के इधर की साइड इलेक्ट्रिक फील्ड देख रहे हैं और ये पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में, ठीक है, पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में, ठीक है, ओके। तो एक चीज़ बताओ, एक चीज़ बताओ कि इधर इलेक्ट्रिक फील्ड मान लो होगा इधर की तर-, तरफ इलेक्ट्रिक फील्ड, ठीक है, और हाँ एक पॉइंट यहाँ पर सी भी है, सी है, ठीक है। तो सी पर ये बोल रहा है कि सी पर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो हो रहा है, इसका मतलब क्या है? अगर मान लो ये दोनों charge Q A and Q B दोनों अगर पॉजिटिव हैं तो इलेक्ट्रिक फील्ड सी पर इधर हो जाएगा, एक क्यू की, क्यू ए की वजह से ई ए, क्यू बी की वजह से ई बी, तो सी पर तो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो हो ही नहीं पाएगा। ये जीरो कब हो सकता है? ये जीरो तब हो सकता है जब Q A and Q B for E at C equal to zero, Q A and Q B should be of different sign. Q A and Q B का साइन डिफरेंट होना चाहिए, तभी ये, अ, सी पर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो हो सकता है, ठीक है। कैसे कि एक का इलेक्ट्रिक फील्ड मान लो ऐसे जा रहा है, एक का इलेक्ट्रिक फील्ड मान लो ऐसे जा रहा है, तो दूसरे का इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे होना चाहिए, तभी दोनों मिला के जीरो हो सकते हैं सी पर, ठीक है। तो ये तो पता लग गया कि दोनों के साइन डिफरेंट होने चाहिए। अब पता कैसे लगेगा कि क्यू ए पॉजिटिव रहेगा या क्यू बी पॉजिटिव रहेगा? मान लो क्यू ए पॉजिटिव है, क्या है? क्यू ए पॉजिटिव है, क्यू ए पॉजिटिव है और क्यू बी क्या है? नेगेटिव है, ठीक है। तो अब चीज़ बताओ एक, सी पर, सी पर, अ, फील्ड कितना होगा? तो जैसे मान लो क्यू ए की वजह से, अ, इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे लग रहा होगा ई ए, क्यू बी पर इलेक्ट्रिक, अ, बी की वजह से, अ, सी पर इलेक्ट्रिक फील्ड कितना लग रहा होगा ऐसे ई बी, तो ने-, इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो हो सकता है सी पर, क्या जीरो हो सकता है, ठीक है। एक कंडीशन हमारी फुलफिल हो गई। लेकिन ग्राफ क्या बोल रहा है? ग्राफ ये बोल रहा है कि इसका इलेक्ट्रिक फील्ड बी के अराउंड यहाँ पर है, बी के अराउंड क्या है, नेगेटिव डायरेक्शन, बी के जैसे जैसे क्लोज आ रहा है तो ये नेगेटिव डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड जा रहा है। इसका मतलब ये है कि बी के क्लोज में किसका इलेक्ट्रिक फील्ड वो करेगा, बी के क्लोज में near B, near B, near point B नियर पॉइंट बी, बी के पास में देखो बी की लाइन ये मतलब बी के पास पास जैसे जा रहा है तो इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्ट वैल्यू बढ़ती जा रही है लेकिन नेगेटिव बढ़ती जा रही है, ठीक है। तो बी के पास कौन सा डोमिनेट करेगा, क्यू बी डोमिनेट करेगा ना, क्यू बी की डिस्टेंस, अ, उस यहाँ पर कहीं, अ, यहाँ पर जो जैसे ये पॉइंट है तो यहाँ पर क्यू बी की वैल्यू, अ, जो क्यू बी से इस पॉइंट की डिस्टेंस कम रहेगी, ठीक है। तो मतलब यहाँ कहीं इलेक्ट्रिक फील्ड होगा जो ये, ये तो, अ, ये सिर्फ ग्राफ है लेकिन इलेक्ट्रिक फील्ड हम यहाँ निकाल रहे हैं इस पॉइंट पे। तो मान लो यहाँ इलेक्ट्रिक फील्ड निकाल रहे हैं इस पॉइंट पे, तो बी से कम रहेगा इसकी डिस्टेंस, बाकी ए की डिस्टेंस ज़्यादा रहेगी। तो जिसकी डिस्टेंस ज़्यादा रहेगी उसका इलेक्ट्रिक फील्ड कम रहेगा। तो यहाँ बी के नियर किसका इलेक्ट्रिक फील्ड ज़्यादा रहेगा, बी का, ठीक है। तो नियर पॉइंट बी, तो फिर से बनाते हैं, ये ए है, ये बी है, तो यहाँ मान लो ये सी है मान लो, तो बी के नियर, बी के नियर कोई पॉइंट है ये, तो यहाँ किसका इलेक्ट्रिक फील्ड ज़्यादा रहेगा, बी का। तो बी का इलेक्ट्रिक फील्ड इधर, सॉरी, बी का मान लो इलेक्ट्रिक फील्ड ज़्यादा रहेगा। अब बी मान लो जो मैंने केस लिया है उसमें क्या लिया है, बी को नेगेटिव लिया है, तो बी को नेगेटिव लिया है तो इलेक्ट्रिक फील्ड किस किधर इधर आएगा, इस, इसकी तरफ आएगा ई बी। और ए का इलेक्ट्रिक फील्ड क्या रहेगा, छोटा सा रहेगा, ए का इलेक्ट्रिक फील्ड क्या रहेगा, छोटा सा रहेगा, छोटा वेक्टर रहेगा क्योंकि ये ए, ए, बी के कंपेरिजन में, ठीक है, ए। तो ई नेट जो आएगा, मान लो ये कोई पॉइंट, अ, डी है, तो ई डी आएगा वो E B minus, E B minus E A vector हो जाएगा, ठीक है। और देखा जाए तो ई बी की तरह माइनस एक्स डायरेक्शन में, तो यहाँ पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड आएगा, टोटल इलेक्ट्रिक फील्ड आएगा वो माइनस, यानी कि ई टोटल ई, और किधर आएगा, माइनस एक्स डायरेक्शन में आएगा। माइनस एक्स का मतलब है जैसे जैसे क्लोज जाएँगे तो ई की वैल्यू माइनस रहेगा, लेकिन वो इनफाइनाइट की तरफ, अ, बढ़ता जाएगा, क्योंकि ये वाला पॉइंट जैसे मतलब ई बी की वैल्यू इतना बढ़ जाएगी बी के पास में कि वो इनफाइनाइट हो जाएगा, ई बी क्या हो जाएगा, इनफाइनाइट हो जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा, as we go, as we, as D goes close to D, close to D वाला point, sorry D point close to B, D वाला पॉइंट अगर बी के जैसे जैसे जाएगा तो एक्स वैल्यू, अ, कम होती, मतलब बी की डी से जो वैल्यू कम होती जाएगी और डिस्टेंस कम होती जाएगी, जिसकी वजह से जो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड आएगा ना वो किधर जाएगा, माइनस डायरेक्शन में जाएगा, और, और कितना होगा, इनफाइनाइट की तरफ। E D will increase to infinite, minus infinite, ठीक है, मतलब E will, uh, goes to minus infinite, ऐसे इस तरह से, ठीक है। तो ये ग्राफ में भी दिख रहा है यहाँ पर। तो जैसे जैसे सी वाला पॉइंट, जैसे जैसे सी वाला पॉइंट मान लो ये इधर जाएगा, जैसे जैसे ये पॉइंट मतलब इधर की तरफ जाएगा, इधर की तरफ, इधर की तरफ क्लोज जाएगा, तो जो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड होगा ना वो उसकी वैल्यू यहाँ पर इनफाइनाइट की तरफ जाती जाएगी, इनफाइनाइट की तरफ, माइनस इनफाइनाइट की तरफ। तो ये वाला जो हमने लिया था कि क्यू ए पॉजिटिव और क्यू बी नेगेटिव रहेगा, तो ये इस ग्राफ को फुलफिल करेगा, यहाँ तक इस ग्राफ को फुलफिल कर रहा होगा, ठीक है। तो ये ग्राफ फुलफिल हो गया।
ठीक है। अब इधर भी देख लेते हैं, दूसरी तरफ भी देख लेते हैं, सी के दूसरी तरफ भी देख लेते हैं। तो कहाँ है, जैसे वही वाला केस है, ए बी सी, और सी के इधर की तरफ देख रहे हैं हम, किधर देख रहे हैं हम, सी के इधर की तरफ, इधर कहीं पॉइंट, ठीक है, ये ई, एफ पॉइंट है, क्या है एफ, तो एफ पर इलेक्ट्रिक फील्ड कैसे होगा, तो ई एफ पर, ये माइनस, ये क्यू है चार्ज क्यू ए, और ये माइनस क्यू बी है। तो आप देखोगे तो क्यू बी की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड किधर आएगा, इधर आएगा, Q B, sorry E B, ठीक है। और इसकी वजह से ये पॉजिटिव चार्ज, तो पॉजिटिव चार्ज की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड किधर जाएगा, इधर जाएगा, ई ए। अब दोनों का नेट इलेक्ट्रिक फील्ड आएगा इधर की तरफ, वो कुछ ई नेट आएगा, वो आएगा E A vector minus E B vector, ठीक है। तो इसको मैं एक्स कैप बोल देता हूँ, पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में, ई ए माइनस कर रहे हैं तो ये पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में, इस तरह से, ठीक है। चलो वेक्टर उठा लेते हैं इस पर से तो थोड़ा सही रहेगा, E A minus E B X direction में, ठीक है, ठीक है, इस तरह से। अब ई ए ई बी की वैल्यू निकाल लेते हैं, ठीक है। तो पहले एक चीज़ और देखो कि इधर की तरफ दोनों सी से इधर की तरफ, सी के इधर की तरफ दोनों एक दूसरे का अपोजिट इलेक्ट्रिक फील्ड लग रहे हैं, तो इधर की इधर की तरफ पॉसिबिलिटी है, सी से इधर की तरफ पॉसिबिलिटी है कि दोनों का इलेक्ट्रिक फील्ड नेट जीरो हो जाए, ठीक है। तो वो तभी होता है, हाँ सॉरी, हाँ दोनों का इलेक्ट्रिक फील्ड इधर की तरफ क्या होगा, आ, इधर क्या होगा, देखो इधर क्या हो रहा होगा, देखो जैसे इधर किसी वैल्यू के लिए बी डोमिनेट करेगा, किसी वैल्यू के लिए, किसी एक्स की वैल्यू के लिए, जैसे यहाँ से डिस्टेंस जो होगी, डिस्टेंस होगी मान लो, या यहाँ से डिस्टेंस होगी एक्स, तो किसी एक्स के लिए बी डोमिनेट करेगा, किसी एक्स के लिए ए डोमिनेट करेगा, मतलब डिफरेंट डिफरेंट एक्स के लिए ए और बी डोमिनेट करेंगे, और किसी एक ऐसा पॉइंट आएगा जहाँ पर इन दोनों का डिफरेंस है, ये दोनों का डिफरेंस मैक्सिमम हो जाएगा, ठीक है। मान लो आ, ये वाला पॉइंट जो होगा, ये वाला पी पॉइंट पर एक्स पी जो होगा, मतलब सी से, सी से डिस्टेंस मान लें, सी से डिस्टेंस मान लें इसको, तो सी से जो डिस्टेंस हो गई ये एक्स पी, तो ओके, अच्छा मैं डिस्टेंस यहाँ मान लो एक ए से मान रहे हैं, ठीक है, ए से मान रहे हैं, तो ये ए वाले पॉइंट से मान लें, ए को ओरिजिन पर मान ले रहे हैं, तो एक्स पी जो होगी, तो एक्स की वो वैल्यू जहाँ पर दोनों का डिफरेंस है वो मैक्सिमम होगा, ठीक है, ये दोनों का डिफरेंस क्या रहेगा, मैक्सिमम होगा, ई नेट मैक्सिमम होगा, ठीक है। तो ओके, तो डिफरेंट डिफरेंट एक्स पी के लिए कोई ये कभी ये डोमिनेट कर रहा होगा, कभी ये डोमिनेट कर रहा होगा, लेकिन एक ऐसा पॉइंट आएगा जहाँ पर ये, ये वाला डिफरेंस मैक्सिमम होगा, ठीक है। और उस पॉइंट के अराउंड हमेशा या तो देखो ये डोमिनेट करेगा या ये डोमिनेट करेगा, ठीक है। तो दोनों का डिफरेंस जो होगा एक पॉइंट पर मैक्सिमम होगा, बाकी सारे पॉइंट्स पर मिनिमम होगा, ठीक है, मतलब, अ, लोअर देन मैक्सिमम होगा, ठीक है, ऐसे समझ सकते हो। ओके, तो अभी कैलकुलेट करते हैं चीज़ों को। तो पहले तो साइन पता लग गया हमको, एक क्वेश्चन तो हो गया, ठीक है। साइन पता लग गया कि जो ये, अ, ये वाला जो है क्यू ए क्या रहेगा, नेगेटिव रहेगा, क्यू ए क्या रहेगा, नेगेटिव रहेगा, क्यू बी क्या रहेगा, पॉजिटिव रहेगा, ठीक है। साइन तो पता लग गया, ठीक है। ओके, तो अभी इस क्वेश्चन को कर लेते हैं एक बार सही से और, ठीक है। तो ये वाली डिस्टेंस कितनी है, एक और ट्वेंटी वन सेंटीमीटर। ये वाली डिस्टेंस है एल बाई थ्री है, जो कि, हम्म, कहाँ है, एल बाई थ्री है, ये बी से सी की तरफ एल बाई थ्री है, तो एल की वैल्यू है इक्कीस, तो ये, ये हो जाएगा, अ, थ्री सेंटीमीटर। बी से सी कितनी है, थ्री सेंटीमीटर। और मैंने माना एफ वाला जो एफ नहीं है, ये पॉइंट पी है, तो पी वाला पॉइंट जहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड क्या है, ये मैक्सिमम है, ठीक है, ये मैक्सिमम है, तो, अ, या मैक्सिमम नहीं, इसको पी एफ ही मानते हैं अभी, क्योंकि एक्स तो वेरी कर रही है ना, तो एक्स, ठीक है। तो जहाँ पर एफ की वैल्यू मतलब एफ पर, अ, टोटल इलेक्ट्रिक फील्ड निकालेंगे, जो इलेक्ट्रिक फील्ड आएगा, जो डिफरेंस आएगा इलेक्ट्रिक फील्ड का, नेट इलेक्ट्रिक फील्ड आएगा, उसको मैक्सिमाइज करेंगे with the help of differentiation, ठीक है। तो अभी करते हैं पहले। तो एक चीज़ और है कि अभी क्यू ए क्यू बी का साइन पता लग गया हमको। अभी क्वेश्चन में पूछा है Q A upon Q B का मॉडुलस क्या होगा, वो भी निकाल लेते हैं। तो अभी देखोगे कि सी पॉइंट पर ई सी क्या था, जीरो था। क्वेश्चन में ई सी क्या दे रखा है, जीरो दे रखा है, ये रहा ई सी क्या दे रखा है, जीरो, ठीक है। तो ई सी जीरो दे रखा है, तो ई, अ, पहले तो निकालो ए, ये हो जाएगा E A equal to E B, मतलब ए चार्ज की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड जो होगा यहाँ पर ये, अ, ये वाला क्यू ई ए होगा और ये क्या होगा, ई बी होगा। तो दोनों इलेक्ट्रिक फील्ड, अ, एक दूसरे के बराबर होंगे, तो E A equal to E B, तो ई ए क्या होगा, ई ए हो जाएगा A Q A upon R square, R square मतलब, अ, ये वाली डिस्टेंस ए से सी तक डिस्टेंस, ये कितनी हो जाएगी, ट्वेंटी वन प्लस थ्री कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर है ये, ठीक है। तो ट्वेंटी फोर का होल स्क्वायर और ये सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, इक्वल टू ई बी क्या हो जाएगा भाई, A Q B upon B point से सी पॉइंट की डिस्टेंस क्या है, क्यू ए से क्यू बी से सी पॉइंट की डिस्टेंस क्या है, थ्री सेंटीमीटर, तो ये हो जाएगा, अ, नाइन सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। तो सेंटीमीटर स्क्वायर से सेंटीमीटर स्क्वायर कट जाएगा, ए से ए कट जाएगा। अभी आप देखोगे कि Q A upon Q B क्या आ जाएगा, Q A upon Q B आ जाएगा ट्वेंटी फोर अपॉन, इसको थ्री मान लेते, थ्री स्क्वायर मान लेते हैं, थोड़ा सही रहेगा। तो ट्वेंटी फोर अपॉन थ्री का होल स्क्वायर, तो ये हो जाएगा एट का होल स्क्वायर सिक्सटी फोर, ठीक है। और इसका अगर मॉड्यूलस लेंगे तो Q A upon Q B का मॉड्यूलस कितना है, सिक्सटी फोर, ठीक है। ओके, नेक्स्ट, uh, क्या पूछा है उसने, नेक्स्ट पूछा है कि इस पो-, किसी पॉइंट पर मान लो, अ, इधर मतलब सी से इधर की तरफ किसी पॉइंट एफ पर हम अब, अब टोटल क्या निकाल रहे हैं हम, अ, फील्ड निकालते हैं, ठीक है। तो जैसे ई एफ हो जाएगा वेक्टर, ई एफ वेक्टर हो जाएगा, अ, ई ए माइनस वेक्टर, ठीक है, E A minus E B vector, ठीक है। और ओके, ई ए क्या है, ई ए की वैल्यू क्या है, ई ए की वैल्यू है, ई ए की वैल्यू है A Q A upon X square. देखो इस पॉइंट से इस पॉइंट तक की मैंने डिस्टेंस क्या मानी, एक्स, तो एक्स स्क्वायर, और ये एक्स कैप मतलब ई ए किधर की डायरेक्शन में, इधर है ना, पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में, ठीक है। Okay, minus minus A Q B upon X square. अच्छा, ये दोनों को वेक्टर फॉर्म में लिख रहा हूँ तो यहाँ पर प्लस आएगा, ठीक है, वेक्टर फॉर्म में ऐसे ऐसे लिखते हैं ना कि एम माइनस कर देंगे, ठीक है। तो ये प्लस आएगा, प्लस, और ए क्यू बी अपॉन ये एक्स स्क्वायर नहीं होगा, ये कितना होगा, एफ से लेके बी से लेके एफ तक की डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, एक्स में से ये वाली डिस्टेंस, अ, घटा देंगे, ये वाली डिस्टेंस, ठीक है। तो ये वाली डिस्टेंस कैसे घटाएंगे भाई, अ, एक्स में से, तो एक्स में से टोटल एक्स में से ये इक्कीस, अ, घट जाएगी, तो ये बचेगा इधर, अ, अ, twenty, अ, एक्स माइनस ट्वेंटी वन, ठीक है। तो ये बचेगा एक्स माइनस ट्वेंटी वन का होल स्क्वायर। और ई बी की डायरेक्शन किधर है, ई बी की डायरेक्शन इधर है, तो माइनस एक्स कैप है, ठीक है, माइनस एक्स कैप, ठीक है। तो ई नेट आ गया भाई आपका A Q A upon X square minus A Q B upon X minus twenty one का होल स्क्वायर एक्स कैप, ठीक है। ओके, अब जैसे जैसे एक्स की डिफरेंट डिफरेंट वैल्यू के लिए आपका ये वैल्यू कुछ कभी पॉजिटिव आएगी, पॉजिटिव मतलब इधर ये पॉजिटिव भी आ सकती है, पॉजिटिव आएगी तो ये X cap positive X direction हो जाएगा। अगर ये वैल्यू नेगेटिव आती है तो नेगेटिव एक्स कैप हो जाएगा, तो नेगेटिव डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड हो जाएगा, ठीक है, टोटल इलेक्ट्रिक फील्ड। ओके, तो अभी मुझे देखना है इसका मैग्नीट्यूड देखना है, क्योंकि टोटल जो पूछा है कि coordinate of the X point where the field strength is maximum, तो जो ये इलेक्ट्रिक फील्ड आया इसका, अ, मैग्नीट्यूड निकालते हैं, जो कि मैक्सिमम वाला निकालेंगे, ठीक है। ई नेट मैग्नीट्यूड जो हो जाएगा A Q A upon X square minus A Q B upon X minus twenty one का होल स्क्वायर, या ये मैग्नीट्यूड है इसका, ठीक है। अब इसको मैक्सिमम मैक्सिमाइज करते हैं, फॉर मैक्सिमा फॉर मैक्सिमा, ठीक है। तो डी ई नेट किसकी वैल्यू के लिए कर रहे हैं मैक्सिमा, एक्स की वैल्यू के लिए, डी एक्स मतलब एक्स की क्या वैल्यू हो जिसके लिए ई नेट क्या मैक्सिमा हो जाए, ठीक है, मैक्सिमा हो जाए। तो ये निकालेंगे तो ये आ जाएगा minus A Q A upon X Q two, two X, ठीक है। इधर minus A Q B upon X minus twenty one का, अ, क्यू इंटू, अ, वन, ठीक है, ओके। हम्म, सॉरी ये एक्स की पावर, अ, एक्स ऊपर जाएगा, एक्स माइनस टू, तो ये हो जाएगा minus two x, minus three, ये टू एक्स नहीं आएगा, ये ओनली वन रहेगा, ठीक है, इस तरह से। अब इसको हम जीरो कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, जीरो कर रहे हैं, ठीक है। तो अभी आप देखोगे कि, अ, इसमें कहीं गलती होगी क्या, ओके यहाँ पर सॉरी ये प्लस हो जाएगा, ठीक है, ये माइनस टू पर जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा ये, ठीक है, तो मिस्टेक हो गई थी थोड़ी। ओके, तो अब देखोगे आप, अ, ए से ए जीरो की तरफ चला जाएगा और इधर बचेगा Q A upon Q B equal to X Q upon X minus twenty one का क्यूब, ठीक है। अब Q A upon Q B का वैल्यू पता है वो कितना है, sixty four equal to X Q upon X minus twenty one का क्यूब। और इधर से आप देखोगे कि ये, आ, ये हो जाएगा, मतलब क्यूब दोनों, दोनों तरफ क्या कर दे, आ, क्यूब रूट कर दो, तो ये हो जाएगा सिक्सटी, इधर हो जाएगा फोर, इधर हो जाएगा X upon X minus twenty one, ठीक है। तो अब आप देखोगे तो ये four X minus eight four equal to X, तो ये हो जाएगा three x equal to eight four, तो एक्स का वैल्यू आ जाएगा एट फोर अपॉन थ्री, जो कि होगा, हम्म, अम, कितना हो जाएगा ये टू, टू एंड इधर बचेगा टू फोर एट सेंटीमीटर, ठीक है। तो जो ट्वेंटी एट सेंटीमीटर कहाँ से आएगा, ट्वेंटी एट सेंटीमीटर आएगा एक्स से ही, मतलब एक्स पी का जो वैल्यू होगा वो ट्वेंटी एट सेंटीमीटर होगा। कितना होगा ये, ट्वेंटी एट सेंटीमीटर, ठीक है, हो गया ये। नाइस क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन था, काफ़ी कंसेप्चुअल था। यहाँ पर क्यू ए और क्यू बी का जो साइन, अ, निकालना था वो ज़्यादा ज़रूरी था। बाकी ये आपको पता है कि ये जीरो होगा, ठीक है, ये पता है आपको ये मैक्सिमम होगा, ठीक है, चलो कर लेंगे, ये कंडीशन पता है। लेकिन क्यू ए क्यू बी का साइन हमें इस वाले ग्राफ से आएगा, जो ये वाला ग्राफ है ना, ये वाला ग्राफ इससे आएगा, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं।
तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आपका वो है आपका, अ, illustration 1.29, a charged cork ball of mass m is suspended on a light string in the presence of uniform electric field as shown in figure, where is this, uh, AI cap, uh, plus BJ cap Newton per coulomb, where A and B are positive numbers. The ball is in, in equilibrium at the angle theta. Find the charge on the ball. तो आप देखोगे कि मान लो इस तरह से बॉल है और ये कोई स्ट्रिंग से इस तरह से स्ट्रिंग से लटकी है, ठीक है। तो एक तो पहली बात ये इलेक्ट्रिक फील्ड, जो इलेक्ट्रिक फील्ड के दो कंपोनेंट्स होंगे, एक electric field positive x direction में ए आई कैप और एक इलेक्ट्रिक फील्ड, अ, इलेक्ट्रिक फील्ड है बी जे कैप, मतलब पॉजिटिव वाई डायरेक्शन में। तो अगर ये चार्ज है आपका, ये चार्ज है आपका, तो इस पर पहली बात तो दो फोर्स लगेंगे, एक ऐसे लग रहा होगा पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में, क्योंकि electric field positive x direction में, तो एक फोर्स ऐसे लग रहा होगा इस तरह से, ठीक है, इस तरह से। और ये क्या हो जाएगा, एफ एक्स हो जाएगा पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में, इसलिए एफ एक्स, ठीक है। अब वाई डायरेक्शन में आपका इलेक्ट्रिक फील्ड ऊपर की तरफ भी है इलेक्ट्रिक फील्ड, तो एक इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे है और एक ऊपर की तरफ, तो इलेक्ट्रिक फील्ड ऊपर की तरफ तो पॉजिटिव चार्ज पर इलेक्ट्रिक फील्ड की तरफ ही फोर्स लगेगा, तो एक इलेक्ट्रिक फील्ड की तरफ फोर्स लगेगा इस तरह से। ये कितना हो जाएगा, ये एफ वाई इस तरह से, ठीक है, समझ में आ रहा है। एंड आप देखोगे कि इसका मास भी है, कुछ मास भी है इसका, मास की वजह से इस पर एक ग्रेविटेशनल फोर्स लगेगा, वो किधर लगेगा आपका, नीचे की तरफ, ठीक है। एंड एक चीज़ और है, क्योंकि स्ट्रिंग खिंच रही है, स्ट्रिंग ये खिंच रही है स्ट्रिंग, तो स्ट्रिंग खिंच रही है क्योंकि स्ट्रिंग जो खिंचती है तो उसमें एक टेंशन लगेगा ऊपर की तरफ इस तरह से स्ट्रिंग, अ, स्ट्रिंग की तरफ ही, तो ये क्या हो जाएगा, एक टेंशन टी, ठीक है। अगर ये एंगल आपका, ये एंगल आपका थीटा है, ये एंगल थीटा है, तो आप ऐसे जेड बन रहा है तो ये एंगल भी आपका थीटा होगा, तो इसको भी मैं थीटा बोल देता हूँ,
अब टी के दो कंपोनेंट कर सकते हैं, एक इधर वाई डायरेक्शन में कर सकते हैं और एक इस वाई डायरेक्शन के परपेंडिकुलर टी की तरफ ऐसे, मतलब ऐसे ऐसे दो कंपोनेंट कर सकते हैं। तो ये वाला ऊपर वाला हो जाएगा टी कॉस थीटा, ऊपर वाला क्या हो जाएगा इस तरह से, इसका यहाँ पर आएगा vector T, sorry T cos theta हो जाएगा, ठीक है। अब ऐसे ही इधर आएगा एक वेक्टर जो आ, मतलब इस परपेंडिकुलर यहाँ से ऐसे तरह से एक वेक्टर डालेंगे तो ये कुछ इस तरह से आएगा आपका टी साइन थीटा। अब इक्विलिब्रियम, क्योंकि ये सिस्टम आपका इक्विलिब्रियम है, इसका मतलब ये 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 है कि ये F Y plus T cos theta M G के बराबर होंगे और एन टी साइन थीटा किसके बराबर होंगे, एफ एक्स के बराबर, ठीक है। और दूसरी चीज़ आपका एफ एक्स क्या हो जाएगा, एफ एक्स हो जाएगा आपका Q into E X and F Y हो जाएगा आपका क्यू इंटू ई वाई, ठीक है। तो इक्विलिब्रियम की कंडीशन में आपका ये हो जाएगा कि F Y plus T cos theta, मतलब F Y plus T cos theta equal to M G के बराबर and F X equal to T sine theta के बराबर, ठीक है। तो एक ये इक्वेशन आ गई, एक ये इक्वेशन आ गई। हमें पता है एफ वाई हो जाएगा Q into B and F X हो जाएगा क्यू इंटू ए, क्योंकि बी आपका ई वाई है एंड ए आपका ई एक्स है, ठीक है, हो गया, ठीक है। तो यहाँ से देखोगे आप T cos theta T sine theta को इस तरह से लिख सकता हूँ मैं, हो गया। टेन थीटा हो जाएगा आपका ये, डिवाइड कर दो बस सिंपल, इस वाली में इस इक्वेशन का डिवाइड कर दो, हो जाएगा। देन आप निकालोगे क्यू इक्वल टू हो जाएगा tan theta M G minus Q B upon A, ठीक है। या फिर क्यू को निकालोगे आप फिर से और थोड़ा सा सिंप्लीफाई करोगे तो क्यू आ जाएगा आपका M G tan theta upon A plus B tan theta, okay, ठीक है। फिर निकालना क्या था इसमें, find the charge on the ball, जो कि ये हो चुका है आपका, ठीक है, दैट्स इट। तो ये क्वेश्चन हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे अब। और नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका इलस्ट्रेशन 1.30। तो ये बोलता है a bob of simple pendulum has mass m and carry charge q on it, length of the pendulum is L, where the there is a uniform electric field E in the region. Calculate the time period of the small oscillation for the pendulum about its equilibrium position in the following cases. तो इलेक्ट्रिक फील्ड के डिफरेंट डिफरेंट केसेस दे रखे हैं, तो उसमें इलेक्ट्रिक आपको क्या करना है, टाइम पीरियड निकालना है, ठीक है। तो पहला पूछा है electric field vertically upward having magnitude equal to M G upon Q, ठीक है। दूसरा ये, तीसरा ये और चौथा ये। तो पहले तो सिंपल पेंडुलम को समझते हैं आप, सिंपल पेंडुलम होता क्या है। तो मतलब इस तरह से आ, किसी छत से, मान लो छत से कोई आ, एक वायर में किसी मास को लटका देंगे और उसको स्मॉल ऑक्सीलेशन कराएंगे, स्मॉल ऑक्सीलेशन कराएंगे वर्टिकल पोजीशन से। वैसे तो ऐसे लटका होगा, इस तरह से लटका होगा, ठीक है, इस तरह से लटका होगा आपका पार्टिकल, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा ऐसे कर देंगे तो ये ऐसे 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 ऑक्सीलेशन करता रहेगा, इस तरह से ऑक्सीलेशन करता रहेगा। तो उसकी जो फ्रीक्वेंसी, जो उसका टाइम पीरियड होता है वो वो होता है आपका T equal to M G upon, sorry T equal to two pi G upon L या L upon G. L is the length of this uh, pendulum and uh, G is the gravity, uh, G is the uh, acceleration due to gravity, इस तरह से। ओके, तो मास m है, Q charge है और uh, इस पर नीचे ग्रेविटेशनल फोर्स mg लगेगा और उसकी वजह से नेट एक्सेलरेशन आ जाएगा F net upon M equal to G. तो मतलब नेट एक्सेलरेशन फोर्स जो mg मतलब g के बराबर होगा इसका ग्रेविटेशन, uh, मतलब ये वाला एक्सेलरेशन, ठीक है। तो simple two pi upon L, two pi equal to two pi into L upon G, root L upon G कर देते हैं, तो आपका टाइम पीरियड निकल जाता है। लेकिन ये चार्ज क्यू है और इसको इलेक्ट्रिक फील्ड में भी रख रहे हैं, तो इस पर चार्ज क्यू की वजह से एक फोर्स भी आ जाएगा, क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड क्या करेगा, इस चार्ज पर फोर्स लगाएगा, तो एम जी की जो वैल्यू है वो कुछ चेंज हो जाएगी, आपकी एम जी की वैल्यू कुछ कुछ चेंज होने लगेगी, ठीक है। मतलब अगर इलेक्ट्रिकल फोर्स एम जी की तरफ ही है तो ये M G plus electrical force हो जाएगा, तो आपका जो ए है, आपका ये जी है, वो कुछ और आएगा, ठीक है। तो ऐसे डिफरेंट डिफरेंट केसेस है। पहला केस ये है कि इलेक्ट्रिक फील्ड नीचे डाउनवर्ड, पहला केस क्या है, नीचे इलेक्ट्रिक फील्ड क्या है, नीचे की तरफ है। तो जैसे यहाँ पर एम जी इस तरह इस आ, मास पे लग रहा था पहले, एम इस पर चार्ज क्या है, सॉरी इसका एम कॉमा क्यू है, तो मास पर तो इसका जो ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा होता वो तो एम जी नीचे लग रहा होगा, लेकिन चार्ज पर जो पॉजिटिव चार्ज है तो इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से एक फोर्स लगेगा, वो भी नीचे लगेगा, तो क्यू ही नीचे लग जाएगा, तो नेट फोर्स आएगा वो हो जाएगा M G plus Q E. तो एक्सलेशन मतलब ए इफेक्टिव या जी इफेक्टिव आ जाएगा आपका, इसको जी इफेक्टिव बोल देता हूँ, तो यह ये आ जाएगा, अब जी इफेक्टिव आ जाएगा, नेट इफेक्टिव आ जाएगा, तो F net, F net upon M, तो ये M G plus Q E upon M करेंगे तो जी प्लस this आ जाएगा, ठीक है। वहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू रख दी ये, तो जब इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू रखेंगे तो यहाँ पर G plus G upon M, M G upon Q, Q से क्यू कट जाएगा, एम से एम कट जाएगा, G plus this G add हो जाएंगे, तो ए इफेक्टिव या जी इफेक्टिव आपका कितना, कितना हो जाएगा, टू जी। तो यहाँ पर ये टाइम पीरियड आपका root two pi upon L G आ रहेगा, तो एल जी की जगह पर यहाँ पर मतलब जी की जगह पर क्या हो जाएगा, टू जी इस वाले केस में, ठीक है। तो यहाँ पर आपका टाइम पीरियड आएगा, यहाँ पर आपका टाइम पीरियड आ जाएगा two pi root L upon G effective, इस तरह से, ठीक है। पहला केस तो ये हो गया। दूसरा केस भी देख लेते हैं। दूसरा केस में आपका इलेक्ट्रिक फील्ड ऊपर की तरफ है, इलेक्ट्रिक फील्ड किधर है, ऊपर की तरफ है, तो इसका मास एम था और इसका चार्ज क्यू था और इलेक्ट्रिक फील्ड किधर है, वो ऊपर, ऊपर की तरफ है, ठीक है। और इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू कितनी है, two M G upon Q, ठीक है। तो इलेक्ट्रिक फील्ड ऊपर है तो क्यू ई हो जाएगा आपका टू एम जी के बराबर, क्योंकि यहाँ पर क्यू इंटू मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड ऊपर है तो इस पर फोर्स भी ऊपर की तरफ ही लगेगा इस तरह से, क्योंकि पॉजिटिव चार्ज है तो फोर्स भी इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन में लगेगा। तो क्यू ई डायरेक्ट फोर्स लगता है तो क्यू ई कितना हो जाएगा, क्यू ये रहा और ये रहा आपका ई, तो इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे तो टू एम जी के बराबर हो जाएगा। तो नेट फोर्स जो आएगा इसका, जो नेट फोर्स आएगा वो आएगा ऊपर की तरफ इस तरह से। तो टू एम जी, एक टू एम जी ऊपर है और नीचे एम जी है, तो नेट फोर्स किधर आएगा आपका, ऊपर की तरफ आएगा। तो ऊपर की तरफ आएगा तो ये जो, अ, ये पेंडुलम था वो ऐसे पहले ऐसे लटका था, पहले ऐसे लटका था, इस तरह से लटका था, मान लो इस तरह से लटका हुआ, तो नेट फोर्स ऊप-, नेट फोर्स अब इसका ऊपर हो गया, तो अब कैसे हो जाएगा, इस तरह से लटकेगा वो, इस तरह से लटकेगा। लेकिन अब, अब इसको थोड़ा सा ऐसे करेंगे तो फोर्स तो ऊपर की तरफ है तो इस तरह से हो जाएगा, तो ऐसे ऐसे ऑक्सीलेशन करेगा, ठीक है, इस तरह से ऑक्सीलेशन करेगा। तो आपका ऑक्सीलेशन कुछ इस तरह से, ये आपकी इक्विलिब्रियम पोजीशन होगी। थोड़ा सा इसको डिस्प्लेस करोगे तो ये इधर ही जाना चाहेगा इक्विलिब्रियम पोजीशन में, तो इस तरह से, इस तरह से, मतलब उल्टा पैटर्न हो जाएगा, ठीक है, इस तरह से ऑक्सीलेशन करेगा। तो इस केस में आपका ए इफेक्टिव कितना हो जाएगा, जी के बराबर, क्योंकि टू एम जी ऊपर है नीचे एम जी है, नेट फोर्स कितना ऊपर आएगा एम जी के बराबर, तो ए इफेक्टिव कितना हो जाएगा, मास मतलब जो एम जी आ रहा है तो उसमें डिवाइड कर देंगे मास का, तो जी के बराबर आ जाएगा। तो फिर से टी इक्वल टू क्या हो जाएगा, two pi root L upon G effective, G effective value G है तो ये जी इफेक्टिव हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है आपका थर्ड केस। थर्ड केस बोल रहा है आपका कुछ, थर्ड केस बोल रहा है कि E is horizontally having magnitude equal to this, और नेक्स्ट में this and is direct, ठीक है। तो नेक्स्ट बोल रहा है कि आपका इलेक्ट्रिक फील्ड अब किधर है, पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में, इस तरह से, इस तरह से इलेक्ट्रिक फील्ड है आपका। अब जैसे एम जी नीचे इस तरह से लग रहा हो तो फोर्स, अब क्यू ई फोर्स कैसे लगेगा इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन में, क्यू ई। अब इसकी वैल्यू रखेंगे क्यू इंटू एम जी करेंगे, sorry Q into electric field की वैल्यू है एम जी अपॉन क्यू, तो ये मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा एम जी। अब एम जी ऐसे, एक एम जी ऐसे, दोनों की दोनों के बीच का जो एंगल वो 90 है, तो इनका नेट जो फोर्स, नेट जो फोर्स आएगा वो कुछ, कुछ इस तरह से आएगा, और वो नेट फोर्स क्या हो गया, root, root two M G, root two into M G. तो वहाँ से ए इफेक्टिव आ जाएगा आपका रूट जी के बराबर, रूट टू इंटू जी के बराबर, तो आपका टी पाई टी हो जाएगा two pi root L upon G, G effective कितना हो जाएगा रूट टू जी, तो ये आपका uh, एक आंसर आ जाएगा, ठीक है। और क्योंकि नेट फोर्स इधर हो जाएगा तो ये इक्विलिब्रियम पोजीशन हो जाएगी आपकी, ये ये 90 है तो 90 से जस्ट ऐसे, मतलब ये 45 डिग्री पर बना देता हूँ, थोड़ा सा रुको, ये 45, ये इक्विलिब्रियम पोजीशन क्या होगी अब इसकी बार 45 डिग्री पर ये क्या करेगा, ऑसिलेशन करेगा। मतलब अब ऐसे था ना, अब ऐसे था तो ऐसे हो जाएगा पार्टिकल, तो ऐसे हो जाएगा चार्ज, इस तरह से हो जाएगा, तो ऑसिलेशन ऐसे करता रहेगा, ऐसे करेगा ऑसिलेशन इस तरह से, ठीक है, इस तरह से ऑसिलेशन करेगा। ओके, तो थोड़ा सा यहाँ पर गड़बड़ हो रहा है क्योंकि मैं जिधर बताना चाह रहा हूँ, जिधर बताना चाह रहा हूँ उसके अपोजिट डायरेक्शन उल्टा हो गया, मिरर हो रहा है मेरा इसके चेहरा। तो रुको थोड़ा सा इसको सही करता हूँ। हम्म, अब सही हो गया, ठीक है। तो अब आप देखोगे कि जो आ, मतलब ऐसे था वर्टिकल, तो वर्टिकल से ऐसे थोड़ा 45 डिग्री एंगल पर आ जाएगा, तो इस तरह से आपका ऑसिलेशन होगा, इस तरह से। तो इस तरह से ऑसिलेशन होगा जिसका नेट फोर्स इस तरह से रूट टू एम जी लग रहा होगा, और इस वजह से इसका जो ऑसिलेशन होगा, क्योंकि ऐसे ऊपर ऊपर ले जाओगे तो पार्टिकल कहाँ जाने के आ, आने लगेगा, ये इक्विलिब्रियम पोजीशन इधर ही आने लगेगा, और इधर ले जाओगे तो वो भी कहाँ जाएगा, फिर ऐसे इक्विलिब्रियम पोजीशन में। तो पार्टिकल हमेशा इक्विलिब्रियम पोजीशन में जाना चाहता है, तो इस तरह से ये ऑसिलेशन करेगा अब इस पर, ठीक है। तो ये हो गया। और चौथा क्या बोल रहा है, चौथा बोल रहा है कि आपका इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे है 45 डिग्री एंगल पर, तो ये वाला एंगल कितना है, 45 डिग्री, ठीक है, ये 45 डिग्री एंगल, तो 45 डिग्री एंगल पर फोर्स लग रहा होगा क्यू ई। अब ई का वैल्यू दे रखा है ये, तो ये क्यू ई की वैल्यू करेंगे रूट टू एम जी हो जाएगा, और एम जी इस तरह से नेट इधर लग रहा है, तो इस पर नेट जो फोर्स आएगा वो कुछ इस तरह से आएगा। तो नेट फोर्स निकाल लेंगे, दोनों के बीच एंगल देखो, ये 45 और ये 90, तो दोनों के बीच एंगल टोटल हो जाएगा 135। तो जो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड आएगा वो कुछ इस तरह से आएगा आपका, सॉरी नेट फोर्स आएगा वो आएगा कुछ इस तरह से, एम जी का स्क्वायर, मतलब ए, ए, ए मतलब आपने पढ़ा है A square plus B square plus two A B into cos theta, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका M G square plus root two M G का स्क्वायर। तो इस तरह से आप करोगे तो ये कुछ एफ नेट आ जाएगा एम जी के बराबर। तो यहाँ से ए नेट आएगा, इसमें एम का डिवाइड कर देंगे तो ये हो जाएगा जी के बराबर, तो फिर से टी बराबर root two pi L upon G आएगा। और इसके ऑक्सीलेशन किधर हो गए, ये इक्विलिब्रियम पोजीशन है, तो इसका ऑक्सीलेशन ऐसे ऐसे होंगे इस तरह से, ठीक है, ओके। तो जो इक्विलिब्रियम पोजीशन आएगी उसके ऐसे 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 ऑक्सीलेशन होंगे, ओके। तो ये क्वेश्चन हो गया आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका illustration 1.31, electric field E equal to minus B x plus A exist in a region parallel to the x direction and A and B are positive constant. A charge particle having charge Q and mass m is released from the origin x equal to 0. Find the acceleration of the particle at the instant its speed becomes 0 for the first time after release. Okay, तो जैसे आप देख रहे हो कि ये ओरिजिन पे एक चार्ज रखा है और जिसका मास एम है, तो ठीक है, और इलेक्ट्रिक फील्ड आपका पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में है, तो पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड है, तो पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में इस पर फोर्स लगेगा F equal to Q E. तो जितना फोर्स है उस हिसाब से हम इसका एक्सेलरेशन निकाल लेंगे। तो ए प्राइम हो जाएगा एफ अपॉन एम, तो एफ की वैल्यू रख देंगे क्यू अपॉन एम और क्यू ई की वैल्यू रख देंगे, तो कुछ इस तरह से आपका नेट एक्सेलरेशन आ जाएगा। तो अब एक्सेलरेशन को मैं चेंज कर सकता हूँ वेलोसिटी एंड पोजीशन के फॉर्म में, तो ये v, v d v over d x हो जाएगा equal to minus b q upon m x, ये इस तरह से आपका एक्सेलरेशन हो जाएगा। वी डी वी को इधर ही रखता हूँ और डी एक्स को इधर कर दूंगा और फिर इसका इंटीग्रेशन करेंगे हम। तो इधर देखोगे आप जब डी एक्स का इंटीग्रेशन कर रहे हैं, जब आपके वेलोसिटी, जब, जब, जब आपका पोजीशन जीरो था, जब आपका पोजीशन जीरो था तब आपका वेलोसिटी जीरो था, जब आपका पोजीशन एक्स हो गया, मान लो एक्स हो गया पोजीशन, तो इसकी वेलोसिटी मान लो वी हो जाती है। तो जब आप इस तरह से करोगे तो कुछ इस तरह से आ जाएगा। फिर बोल रहा है कि एट वाट पोजीशन, मतलब वो पोजीशन जहाँ पर, मतलब एक्सेलरेशन उस पॉइंट पर निकालना है जहाँ पर वेलोसिटी जीरो हो रही है। तो जब वेलोसिटी जीरो होने वाली है तो वो पोजीशन निकाल लेंगे हम, तो यहाँ पर जीरो कर देंगे, तो कुछ इस तरह से इसको यहाँ पर लिखेंगे, तो ये एक्स की वैल्यू यहाँ से आ जाएगी कुछ x equal to two A upon b. तो x, x equal to two A upon b पर हमें क्या निकालना है, एक्सेलरेशन निकालना है। फर्स्ट पॉइंट, मतलब ऐसा पहला पॉइंट जहाँ पर हमें क्या निकालना है, एक्सेलरेशन निकालना है, ठीक है। अ, मतलब वह पॉइंट जहाँ पर फर्स्ट टाइम वेलोसिटी जीरो हो रही है, तो वो आ गया x equal to two A upon b पर वेलोसिटी जीरो हो जाएगी। तो एक्सेलरेशन में रखेंगे ये minus b upon M x plus a upon m q, तो एक्स की जब रखेंगे टू ए अपॉन बी, तो यहाँ पर देखोगे बी से बी कट जाएगा, टू ए अपॉन एम और ये अपॉन एम है, ये minus two A upon m है, ठीक है। तो ये कुछ इस तरह से आपका आंसर आ जाएगा। ओके, तो ये क्वेश्चन हो गया आपका। देन इसके बाद रजिस्ट्रेशन है जिन इनको आप खुद करना, ठीक है। ओके, फिर नेक्स्ट, नेक्स्ट टॉपिक है आपका, आपको पता ही है कि electric field due to distribution charge, lecture number eight है, ठीक है। तो ये आपका हो गया लेक्चर नंबर सेवन जो भी था, मैं आज मैंने करा दिया, बहुत दिन से पेंडिंग था क्योंकि मुझसे डिलीट हो गया गलती से, ठीक है। ओके बाय गाइज, बाय गाइज। क्या निकल रहा है मुंह से, पता है क्यों निकल रहा है? क्योंकि सुबह के मैं पाँच बजे जग गया था, सुबह के साढ़े पाँच बजे मैं जग गया था गलती से, क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा है इधर, हॉस्टल में रहता हूँ, गर्मी बहुत ज़्यादा है और सुबह ऐसे ही मैं जग गया था, उसकी वजह से हालत ख़राब है। तो मैंने सोचा वीडियो बना देता हूँ, क्या दिक्कत है। ओके गाइज, काफ़ी अच्छी तरीके से हमारे चीज़ें चल रही हैं और आई एम डूइंग गुड। और अगर मैं कर रहा हूँ तो आप लोगों को भी करना चाहिए। चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो लाइक कर देना।